दोस्तों, जो पढ़ाई आज आपको दर्द लग रही है, अगर इस दर्द को झेल गए तो कल ये दर्द आपकी सबसे बड़ी ताकत बन जाएगी। दोस्तों, किसी ने क्या खूब कहा है, खुश रहा करो उनके लिए जो अपनी खुशी से ज्यादा आपको खुश देखना चाहते हैं। दोस्तों, इसी कड़ी में मैं हूं रणवीर जाखड़, टीम CHEMISTRY CLC Sikar. आज अपन बात कर रहे हैं DANGAL2 की और पेपर सॉल्यूशन की, जिसमें कंप्लीट ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है। सवाल अपने पास आ रहा है फर्स्ट, देखिएगा दोस्त क्या कह रहा है। एस एन वन अभिक्रिया के प्रति निम्न में से सबसे अधिक क्रियाशील कौन सा है दोस्तों? मोर रिएक्टिविटी की बात हो रही है, सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन है? अब आपको पता है दोस्तों कि एस एन वन रिएक्शन जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शन है किसके भला, स्टेबिलिटी ऑफ इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन के। कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी जिसकी ज्यादा होगी इसका मतलब उसका रेट ऑफ रिएक्शन ज्यादा रहेगा। आप कार्बोकैटायन बना बना कर देख लो दोस्त, पहले कार्बोकैटायन कौन सा बनेगा, बेंजाइलिक कार्बोकैटायन मिला। दूसरे की अगर अपन बात करें तो बेंजाइल यानी कि टू डिग्री कार्बोकैटायन बना। और थर्ड की बात करें तो क्या मिल गया अपने को, बेंजाइलिक कार्बोकैटायन और एक सी एस थ्री दे रखा है यानी कि टू डिग्री कार्बोकैटायन। और फोर्थ आपको क्या दे रखा है, दो बेंजीन रिंग और एक सी एस थ्री और पॉजिटिव चार्ज यानी कि three degree carbocation is more stable than other. देखो दोस्तों, इसमें भी कॉन्जुगेशन है, इसमें भी कॉन्जुगेशन है, ठीक है। इसमें एक के साथ कॉन्जुगेशन है, इसमें भी एक के साथ कॉन्जुगेशन है, इसमें दो के साथ कॉन्जुगेशन है, तो सबसे ज्यादा स्टेबल ये हो गया। उसके बाद में इस चारों में अगर देखें तो ये दो के साथ कॉन्जुगेशन है, तो इन दोनों में कॉन्जुगेशन बराबर है। फिर अपन क्या देखेंगे दोस्तों, अल्फा एच से यानी कि हाइपर कॉन्जुगेशन भी हो रहा है कॉन्जुगेशन के साथ साथ, इसका मतलब सबसे ज्यादा स्टेबल कौन हो गया, थ्री डिग्री कार्बोकैटायन हो गया, ठीक है। तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, फोर्थ नंबर आंसर आ गया। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो कह रहा है कि एक्स के सी एन के साथ में रिएक्शन करके C S three C N का फॉर्मेशन कर रहा है, फिर इसका रिडक्शन करवा दोगे तो ये मिल रहा है। अब देखो दोस्त, एक कार्बन तो यहां से रिडक्शन आया होगा, यानी कि अपने को पता है कार्बन ट्रिपल बॉन्ड नाइट्रोजन अपने को दे रखा है, साइनाइड का आपने रिडक्शन करवाया तो एन एस टू में कन्वर्ट जो हो रहा है, एसेंट ऑफ एमाइन आपकी एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, ठीक है। तो एसेंट ऑफ अमाइन बन रहा है, इसका मतलब आपने रिडक्शन करवाया तो एक कार्बन ज्यादा मिल रहा है। अब के सी एन आपको पता है दोस्तों आयनिक रिएक्शन शो करता है, और ए जी सी एन क्या है दोस्तों, यानी कि कोवेलेंट नेचर का होता है। तो के सी एन तो क्या बनाएगा दोस्तों, आयनिक है तो साइनाइड का फॉर्मेशन करेगा, और ए जी सी एन कोवेलेंट है तो वो किसका फॉर्मेशन करता है, आइसोसाइनाइड का। तो के सी एन के साथ में रिएक्शन करवा रहे हैं, इसका मतलब यहाँ एल्काइल हैलाइड है, तो एल्काइल हैलाइड आपको दे रखे हैं। यहाँ लोगे तो दोस्तों यहाँ नंबर ऑफ कार्बन ज्यादा आएंगे, यहाँ लोगे तो सिंगल है, सिंगल को आपने रिएक्शन करवा दी, क्या मिल जाएगा दोस्तों, C S three C L. आपने के सी एन के साथ में रिएक्शन करवाई तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, ये मिल गया C S three triple one N, यही मिला। तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, सेकंड।
नेक्स्ट आपसे क्या पूछा गया, बेहद ही प्यारा सवाल दोस्तों, इसमें कई बार क्या है जल्दबाजी में मात खा जाता है बंदा, तो यहाँ बिल्कुल प्यार से देखें कि किसका फॉर्मूला पूछा गया आपसे, डीडीटी का, ठीक है। डीडीटी क्या है, डाई क्लोरो डाईफिनाइल ट्राइक्लोरोइथेन, ठीक है, का सही फॉर्मूले की बात हो रही है दोस्तों, करेक्ट फॉर्मूले की बात हो रही है। तो इसमें क्या होता है, DDT di chloro diphenyl trichloroethane, तो अपने को पता है दोस्तों इथेन होता है यानी कि दो कार्बन, ठीक है। उसमें क्या होता है, ट्राइक्लोरो यानी कि तीन Cl एक ही कार्बन पर प्रेजेंट होते हैं और एक पे एक हाइड्रोजन होता है, और डाईफिनाइल है, इसका मतलब इस पे क्या आ जाएगा दोस्तों, दो फिनाइल ग्रुप भी लगे होंगे। और फिनाइल पे अपने को क्या पता है दोस्तों कि इसके पेरा पोजीशन पे Cl आएगा, इसके पेरा पोजीशन पे क्या आता है Cl, इसको बोलते हैं डीडीटी। देख लो दोस्तों डीडीटी कहाँ है, पहले में देखो पेरा पे Cl है, एक H है, तीन Cl है, इसका मतलब यही आंसर हो गया। इसकी बात करें तो देखो एक पे तीन Cl तो लगा रखे हैं लेकिन इस पे Cl नहीं है, इसका मतलब ये आंसर नहीं हो सकता। बाकी सब ठीक है लेकिन इस पे Cl है, इस पे Cl नहीं है, होता तो ये होता। यहाँ पे देखिए दोस्तों Cl है लेकिन यहाँ एक Cl फुकट में दे दिया। तो कई बार ऐसे भी पूछ लेता है कि total number of Cl atom in DDT, तो कितने हैं दोस्तों, पांच एटम है यानी कि फाइव एटम है। तो अपना आंसर कौन सा आ जाएगा दोस्तों, फर्स्ट आंसर आ गया। डीडीटी कौन सी है दोस्तों, ये है। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या पूछा गया है दोस्तों, करेक्ट रिएक्शन की बात हो रही है कि कौन सी रिएक्शन आपको करेक्ट नजर आ रही है। इसका ओजोनोलाइसिस करवाएंगे, रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस है दोस्तों, अपनी एनसीईआरटी में ऑक्सीडेटिव है नहीं, इसका मतलब रिडक्टिव करवा दो दोस्तों। क्या कर देंगे, डबल बॉन्ड ब्रेक कर दो, एक साइड में ऑक्सीजन दूसरी साइड में भी ऑक्सीजन लगा दो, पाई बॉन्ड ब्रेक कर दिया आपने, क्या मिल जाएगा C S three C H double bond O, एक तो ये मिल गया। और यहाँ क्या दे रखा है सी टू एच फाइव और एक कार्बन और दे रखा है, तो सी टू एच फाइव और C H double bond O. देखो एक तो आपको एथेनॉल मिल गया और दूसरा क्या मिल गया, प्रोपेनॉल मिल गया। यहाँ देखो दोनों के दोनों एथेनॉल दे दिए, इसका मतलब ये इनकरेक्ट हो गया, ठीक है। आगे बढ़िए, दूसरा क्या दे रखा है, कार्बोक्सिलिक एसिड का रिडक्शन करवा दो दोस्तों। रिडक्शन करवाओगे तो ये किसमें चेंज हो जाएगा, अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा। कितने कार्बन का एसिड है, दो। अल्कोहल कितने कार्बन का मिला, दो, इसका मतलब ये राइट है, ठीक है। आगे बढ़िए, कौन सी रिएक्शन है, OMDM reaction है दोस्तों। ओवरऑल वाटर का एडिशन करती है, किसके अकॉर्डिंग, मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग। तो देखो यहाँ कितने कार्बन दे रखे हैं एल्कीन पे, दो ही कार्बन की एल्कीन है। यहाँ कितने कार्बन का एल्कोन बना दिया दोस्तों, तीन कार्बन का, इसका मतलब पॉसिबल नहीं है, तो इस रिएक्शन से नहीं बन सकता, इसका मतलब ये भी इनकरेक्ट हो गई। यहाँ क्या दे रखा है, एक्वस NaOH दे रखा है। एक्वस NaOH कौन सी रिएक्शन शो करता है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करता है, ये इसको पटक करेगा, इसको भगा देगा, तो ये नहीं बनेगा दोस्तों। क्या बनेगा, अल्कोहल बनेगा। यहाँ क्या बना दिया दोस्तों, एल्कीन। एल्कीन कौन बनाती है दोस्तों, अल्कोहलिक OH बनाती है, वो एलिमिनेशन कर देती है, बीटा एलिमिनेशन दे रखा अपनी एनसीईआरटी में, है ना। तो कौन सा आंसर राइट है दोस्तों, करेक्ट पूछी थी, और कौन सा है, सेकेंड।
नेक्स्ट बहुत ही प्यारा सा सवाल है दोस्तों, बिल्कुल लॉलीपॉप सवाल है। क्या दे रखा है, कास्ट स्प्रिट को बोलते हैं। वुड स्प्रिट क्या होती है दोस्तों, मेथेनॉल को बोला जाता है। एज ए एंटीसेप्टिक भी यूज करते हैं दोस्तों मेथेनॉल को, एथेनॉल को, है ना। एथेनॉल ग्रेन अल्कोहल होता है दोस्तों, एसीटोन को आपको जानती है, बेंजीन, बेंजीन है दोस्तों, ठीक है। तो इसका मतलब वुड स्प्रिट कौन सी है दोस्तों, मेथेनॉल है दोस्तों। कौन है भला, मेथेनॉल, मिथाइल अल्कोहल है दोस्तों। कौन भला, C S three O H, ठीक। चलो फिर अगर अपन बात करें तो क्या है दोस्तों, ये आपको सवाल दे रखा है, कौन सा भला, सिक्स नंबर सवाल। कह रहा है कि ten percent N A O H five, five degree Celsius पे रिएक्शन करवा दो। ये कौन सी रिएक्शन है दोस्तों, एल्डोल, ठीक है। एक तो क्या दे रखा है, एल्डोल, सेल्फ एल्डोल करवा दो दोस्तों। बेसिक मीडियम में रिएक्शन करवाएंगे तो ये क्या शो करता है दोस्तों, एसिडिक हाइड्रोजन शो करता है, यानी कि इसके पास अल्फा हाइड्रोजन है तो इसके ऊपर अटैक कर देगा। क्या मिल जाएगा दोस्तों, C H two C H double bond O, ये मिल गया आपने। इसमें क्या है दोस्तों, कॉन्जुगेशन है, पाई सिग्मा नेगेटिव चार्ज, तो कॉन्जुगेशन करवा दोगे तो क्या मिल जाएगा, C H two double bond C H और सी एच, ऑक्सीजन के पास क्या आ जाएगा दोस्तों, नेगेटिव चार्ज। कुछ ऐसा ही मिला, यानी कि कार्बन ज्यादा लिख दिया है तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, ऑक्सीजन के पास नेगेटिव चार्ज। इनो खा के लेट जा, इसका नेम क्या हो जाएगा दोस्तों, इनोलेट। क्या आ जाएगा, इनो खा के लेट जा, यानी कि इनोल, इनोलेट बन गया दोस्तों। अब ये क्या करेगा, दूसरे मॉलिक्यूल एल्डिहाइड के साथ में रिएक्शन करेगा, एल्डिहाइड के साथ में दूसरे मॉलिक्यूल के साथ में रिएक्शन करेगा तो इस पे पार्शियली पॉजिटिव और इस पे पार्शियली नेगेटिव चार्ज। अब इसमें से और इसमें से न्यूक्लियोफिलिसिटी किसकी ज्यादा है दोस्तों, मोर ई एन एटम क्या होता है, उतना ही ज्यादा कंजूस, ई एन डायरेक्टली प्रोपोर्शन होती है कंजूसी के, तो ई एन जिसकी ज्यादा है इसका मतलब वो कंजूस है। तो इन दोनों में से न्यूक्लियोफिलिसिटी किसकी ज्यादा है, कार्बन की है, तो कार्बन इसके ऊपर अटैक कर जाएगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर आ जाएगी। क्या बन जाएगा दोस्तों, C S three C H, oxygen पे नेगेटिव चार्ज, यहाँ पे क्या आ जाएगा सी एच टू और सी एच ओ। सॉल्यूशन से ये क्या ले लेगा दोस्तों, एच, क्यों, क्योंकि इसकी बेसिक स्ट्रेंथ ज्यादा होगी कंपेयर टू एन ओ एच। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो ये क्या बन गया दोस्तों, अल्फा बीटा, इसको क्या बोलते हैं दोस्तों, एल्डोल बोला जाता है। ये आपका बन गया एल्डोल। अब आगे बढ़िए, ये कह रहा है कि हीट और करवाओ। अब हीट करवाओगे, जब तक हीट नहीं करवाओगे तब तक कंडेंसेशन नहीं हो रहा। अब बेसिक मीडियम में आपको कह रहा है कि हीट कर दो, ई टू रिएक्शन हो जाएगी दोस्तों, ई वन सी भी रिएक्शन हो जाएगी, एलिमिनेशन करवा दो दोस्तों। ये इसके एसिडिक हाइड्रोजन के ऊपर अटैक करेगा, ये बॉन्ड यहाँ पे और ओ एच रिमूव हो जाएगा, क्या मिल जाएगा, C S three C H double bond C H और सी एच ओ। इसका नेम क्या हो गया दोस्तों, C S three C H double bond C H C H O. क्या नेम होता है, क्रोटोनेल्डिहाइड। क्या नेम है दोस्तों, क्रोटोनेल्डिहाइड। अब इसका रिडक्शन करवाने की बात हो रही है, किसकी प्रेजेंस में, H two nickel platinum palladium की प्रेजेंस में रिडक्शन करवा दो दोस्तों, ठीक है। तो क्या मिल जाएगा, डबल बॉन्ड को रिड्यूस कर देगा और इसको भी रिड्यूस कर देगा, क्या मिल जाएगा दोस्तों, C S three C H two C H two C H two और ओ एच, यानी कि वन डिग्री अल्कोहल में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। तो वन टू थ्री फोर, क्या नेम हो गया इसका, ब्यूटेन वन ओल। इसका नेम क्या है दोस्तों, ब्यूटेन वन ओल नहीं है, कौन सा मिल जाएगा, ये मिल जाएगा आपको आंसर थर्ड। ठीक है, चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो सेवन नंबर सवाल, सवाल नंबर 107 क्या कह रहा है दोस्तों, डाई सेकेंडरी ब्यूटाइल कीटोन। तो सेकेंडरी ब्यूटाइल ग्रुप कौन सा होता है दोस्तों, पहले तो फोर कार्बन यानी कि फोर कार्बन के लिए ब्यूटाइल यूज करेंगे, और टू नंबर पे क्या हो दोस्तों, वैलेंसी फ्री हो, उसको अपन क्या बोल देंगे, सेकेंडरी। तो ये है सेकेंडरी ब्यूटाइल ग्रुप यानी कि ये वाला। ठीक है, कीटोन कौन सा ग्रुप होता है, सी डबल वन ओ। ऐसा ही सेम ग्रुप अपन क्या लगा देंगे दोस्तों, दो बार लगा देंगे, यानी कि लगा दिया आपने, ये ग्रुप हो गया, इसका नेम है सेकेंडरी ब्यूटाइल। ठीक है, आइसो कब यूज करते हैं, आइसो तब यूज करते हैं जब सिरे से दूसरे नंबर कार्बन यानी कि टर्मिनल एंड से सेकंड नंबर कार्बन पर सिंगल सी एस थ्री परसेंट होता है दोस्तों, तो अपन क्या यूज करते हैं, आइसो यूज करते हैं। बट ये तो दो डिग्री की बात कर रहा है यानी कि सेकेंडरी की बात कर रहा है। ठीक है, अब देखिए इसका IUPAC name, main chain select कर लो, one two three four, one two three four, किधर से भी नंबरिंग कर लो। सीओ को लेस नंबर देना होता है दोस्तों, मेन फंक्शन ग्रुप यानी कि नंबरिंग अपन किधर से करते हैं, मेन फंक्शन ग्रुप को सबसे लेस नंबर, उसके बाद में डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड देखते हैं, उसके बाद में कहीं जाकर अपन क्या देखते हैं, सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप को देखा जाता है। मेन फंक्शन ग्रुप, उसके बाद में डबल बॉन्ड मल्टीपल बॉन्ड यानी कि, और उसके बाद में सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप। तो थर्ड नंबर पे और फाइव नंबर पे क्या आ रहा है दोस्तों, डाई मिथाइल आ रहा है। ठीक है, और टोटल नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं, सेवन, तो सेवन यानी कि सात निभाना साथिया के लिए क्या यूज कर देंगे, हेप्ट सिंगल बॉन्ड के लिए एन, और फोर नंबर पे क्या यूज कर देंगे दोस्तों, ऑन। ठीक है, अब देखो इसमें कह रहा है कि three chiral centre are present. Chiral centre यानी कि सिंगल कार्बन से attach, all four valency different है, तो उसको अपन क्या बोल देंगे दोस्तों, कायरल बोल देंगे। तो इसमें है क्या, ये कायरल, ये रहा कायरल, इसमें और कोई कायरल है, ये रहा कायरल, क्योंकि एथाइल है, इधर ये बल्कि ग्रुप अटैच है, सी एस थ्री एच है, इसका मतलब कायरल सेंटर की बात करें दोस्तों तो यहाँ कितने हैं, टू है। आईयूपीएसी नेम देखो थ्री फाइव डाई मिथाइल, यहाँ थ्री फोर डाई मिथाइल दे दिया, यहाँ पे क्या IUPAC name is three five di methyl heptane four one, यानी कि अपना कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, थर्ड आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो एट नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, C four H eleven N structural isomer आपको बनाने हैं, और वो कह रहा है कि कितने लोग ऐसे हैं जो नाइट्रस एसिड के साथ यानी कि एच एन ओ टू के साथ में रिएक्शन करके एन टू रिलीज करते हैं। अब आपको पता है दोस्तों एन टू कौन रिलीज करता है, यानी कि अगर वन डिग्री एमाइन है तो नाइट्रस एसिड के साथ में रिएक्शन करके क्या दे देती है, एन टू रिलीज कर देती है और अल्कोहल का फॉर्मेशन कर देती है। Unstable alkyl, unstable alkyl diazonium salt का फॉर्मेशन करती हैं, और बेंजीन बेंजीन जो होती है यानी कि एनिलीन जो होती है वो नाइट्रस एसिड के साथ में रूम टेम्परेचर पे स्टेबल बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड का फॉर्मेशन करती हैं, जो स्टेबल होता है सोल्ट है ना, व्हाइट क्रिस्टलिन सॉलिड होता है जो स्टेबल होता है, कहां तक, रूम टेम्परेचर तक स्टेबल होता है दोस्तों। टेम्परेचर इंक्रीज कर दोगे, वाटर के साथ में रिएक्शन करवा दोगे तो फिनोल बन जाता है ना। चलो तो एन टू रिलीज करवानी है, अब वन डिग्री एमाइन अगर आपको दे रखी है और उसकी नाइट्रस एसिड के साथ में रिएक्शन करवा रहे हो तो क्या मिलता है दोस्तों, एक तो एल्कोहल मिलेगा और क्या मिल जाएगा दोस्तों, N2 release कर देगा। ठीक है, ये वन डिग्री करती है। टू डिग्री अगर आपको दे रखी है, टू डिग्री थ्री डिग्री अगर आपको दे रखी है तो टू डिग्री एमाइन जो है वो नाइट्रस एसिड के साथ में रिएक्शन करके किसका फॉर्मेशन कर लेती हैं दोस्तों, येलो ऑयली लिक्विड का फॉर्मेशन कर लेती हैं। इसको अपन क्या बोलते हैं, येलो ऑयली लिक्विड का फॉर्मेशन करती हैं, है ना। टेस्ट होता है ये one degree, two degree, three degree amine को सेपरेट कर सकते हैं नाइट्रस एसिड के साथ में, और थ्री डिग्री की बात करें तो दोस्तों सोल्ट बना लेती हैं, है ना। तो देखो C four H eleven N कितने आइसोमर बना सकते हो दोस्तों, one two three four carbon आपको दे दिए। अब एक बार तो यहाँ पे एन एस टू लगा दो, दूसरी बार आप क्या कर सकते हो दोस्तों, सेकेंडरी पे लगा दो, फिर आप क्या कर सकते हो दोस्तों, आइसो बना दो, यानी कि यहाँ पे एन एस टू लगा दो, फिर आप क्या बना दो दोस्तों, टर्सरी ब्यूटाइल एमाइन बना दो। तो वन डिग्री आप कितने बना सकते हो दोस्तों, स्ट्रक्चरल चार ही बना सकते हो। फिर टू डिग्री की बात आती है तो टू डिग्री आपको बनाने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो तो येलो ऑयली लिक्विड देते हैं, वो एन टू रिलीज नहीं करेंगे। तो कितने लोग एन टू रिलीज करेंगे दोस्तों, चार लोग एन टू रिलीज करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट आगे बात करें तो क्या दे रखा है, वन जीरो नाइन नंबर सवाल दे रखा है दोस्तों। ठीक है, क्या कह रहा है, ये कह रहा है तो कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। प्राथमिक अमाइन की बात हो रही है, primary amine show intermolecular hydrogen bond, intermolecular hydrogen bonding. जी हाँ, जो प्राइमरी अमाइन है उसमें क्राउडिंग कम होती है तो वो क्या कर लेती हैं दोस्तों, हाइड्रोजन बॉन्डिंग का फॉर्मेशन कर लेती हैं। यानी कि क्या दे रखा है आपको, एच और आर, यहाँ ही बीच में क्या मिल गया दोस्तों, इंटरमोलेकुलर एच बॉन्डिंग पाई जाती है। सही बात बोल रहा है। आगे बढ़िए दोस्तों, वो क्या कह रहा है, टर्सरी ब्यूटाइल अमाइन जो है वो प्राइमरी अमाइन है। टर्सरी ब्यूटाइल ये वाला ग्रुप होता है दोस्तों, यहाँ C S three C S three tertiary butyl, और यहाँ एन एस टू लगा दें तो कौन सी है दोस्तों, एन एस टू ग्रुप को क्या बोला जाता है, एमाइन ग्रुप बोला जाता है। यानी कि कौन सी है, प्राइमरी है। एन एस टू ग्रुप आ रहा है, इसका मतलब वो कौन सा ग्रुप है दोस्तों, एमिनो ग्रुप है। और एन एच ग्रुप आ रहा है तो वो कौन सा ग्रुप है दोस्तों, इमिनो ग्रुप है। और नाइट्रोजन अकेला आ रहा है तो वो कौन सा ग्रुप है दोस्तों, नाइट्रिलो ग्रुप है। ये आपकी एनसीईआरटी कहती है दोस्तों। तो एन एस टू ग्रुप की बात कर रहा है, यानी कि वन डिग्री है, ये टू डिग्री है, ये थ्री डिग्री है। तो टर्सरी ब्यूटाइल कैसा है दोस्तों, नाइट्रोजन खुद अपनी दुनिया बसाता है कार्बन से हटकर। कार्बन क्या कहता है दोस्तों, कार्बन तो खुद कहता है कि वो कितने कार्बन से अटैच है, तो वो उसकी डिग्री है one carbon attach, other one carbon, है ना। यहाँ नाइट्रोजन ये कहता है कि मेरे से कितने कार्बन अटैच है वही डिग्री है। ठीक है, तो इससे कितने अटैच है, वन है तो वन डिग्री है। ठीक है, तो इसका मतलब ये भी स्टेटमेंट सही है, ये भी स्टेटमेंट सही है। फिर क्या कह रहा है, tertiary amine do not show inter intermolecular hydrogen bonding, ये शो नहीं कर सकता दोस्तों। कौन सा intermolecular due to more steric crowding. अगर आपको थ्री डिग्री अमाइन दे दी जाए तो इसका मतलब क्या है, वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग शो नहीं कर पाएगी। क्यों भला, इसमें क्राउडिंग ज्यादा हो गई, ये भी बात सही है। फिर क्या करें, आइसोप्रोपाइल अमाइन क्या कह रहा है दोस्तों, isopropyl amine is a secondary amine. अब आइसोप्रोपाइल ग्रुप कौन सा होता है दोस्तों, आइसोप्रोपाइल तो ये होता है C S three C H C S three, terminal end से सिंगल सेकेंड नंबर कार्बन पर सिंगल सी एस थ्री है तो आइसो यूज करते हैं। ये आइसो प्रोपाइल, प्रोपाइल है दोस्तों, थ्री कार्बन हो गए। यहाँ एन एस टू लगा दो तो इसको बोलेंगे दोस्तों आइसोप्रोपाइल एमाइन। क्या ये टू डिग्री है? ना जी, एन एस टू ग्रुप है तो ये कैसी है, वन डिग्री, तो यही आपका इनकरेक्ट हो गया, ये आपका आंसर आ गया। ठीक है, इनकरेक्ट पूछा था अगले ने। आगे बात करें तो क्या दे रखा है दोस्तों कि लेबोरेटरी में आपको क्या बनाना है, फ्लोरोबेंजीन का फॉर्मेशन करना है। बताओ किससे बना सकते हो फ्लोरोबेंजीन? डायरेक्ट आप फ्लोरीन अटैच नहीं कर सकते। आपके पास ये मौका रहता है कि आपने किसका इस्तेमाल किया दोस्तों, एनिलीन का इस्तेमाल किया, बेंजीन डाइएजोनियम सोल्ट से आप बना सकते हो, है ना। तो यहाँ पे रिएक्शन करवाइए आप नाइट्रस एसिड के साथ में रिएक्शन करवाइए, जीरो टू फाइव डिग्री सेल्सियस के ऊपर आपने रिएक्शन करवाई, किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, बेंजीन डाइएजोनियम सोल्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा, है ना। यहाँ एक्स लगा सकते हो। फिर आप इस, किसके साथ रिएक्शन करवाते हो बताओ, एच बी एफ फोर के साथ में रिएक्शन करवाते हो, ठीक है, और हीट कर देते हो तो किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, यहाँ फ्लोरीन आ जाएगा और एन टू रिलीज हो जाएगी, ये मिलता है अपने को। तो फ्लोरोबेंजीन डायरेक्ट इसी रिएक्शन से बनाई जा सकती है। इस रिएक्शन को अपन क्या बोलते हैं, बाल्जसीमान रिएक्शन बोला जाता है। तो देख लो दोस्त, हीटिंग कर दो फिनोल के साथ में, एच एफ के एफ के साथ में, नहीं दोस्त कुछ नहीं होगा। फिर आगे देखिए, फ्रॉम एनिलीन बाय डाइएजोटिजेशन, इस रिएक्शन को क्या बोला जाता है, डाइएजोटिजेशन बोला जाता है, ठीक है। Flow by heating with diazonium salt with H B F four, H B F four, H B F four के साथ में हीट कर दो, फ्लोरोबेंजीन का फॉर्मेशन हो जाएगा। इसका मतलब ये आपका राइट आंसर है। एफ टू गैस बेंजीन के साथ में सीधे क्लोरिने फ्लोरिनेशन हो जाएगी, ना जी ना, नहीं हो पाएगी दोस्तों। फिर इसकी बात कर देंगे दोस्तों, एन ए एफ सॉल्यूशन है जो किसके साथ है, ब्रोमोबेंजीन की रिएक्शन करवा दो, ना रे कुछ नहीं होगा दोस्तों। इसका मतलब क्या कर दोगे दोस्तों, ये आपका सेकंड आंसर आ जाएगा। पहले डाइएजोटिजेशन करवाइए, उसके बाद में उसकी एच बी एफ फोर के साथ में रिएक्शन करवा के हीट कर दो, क्या मिल जाएगा दोस्तों, फ्लोरोबेंजीन, जिस रिएक्शन को अपन क्या बोलते हैं, बाल्जसीमान रिएक्शन बोलेंगे। फिर ये क्या कह रहा है दोस्तों, invert sugar is a equimolar mixture of, invert sugar यानी कि सुक्रोज, इन्वर्ट शुगर होती है दोस्तों, सुक्रोज को इन्वर्ट शुगर बोलते हैं। किसे बोला जाता है इन्वर्ट शुगर, यानी कि mixture of, equimolar mixture of D alpha D glucose plus beta D fructose होता है दोस्तों। तो इसमें क्या होता है, डी ग्लूकोज और डी फ्रक्टोज, जी हाँ यही होता है, डी ग्लूकोज एल फ्रक्टोज ना जी, दोनों के दोनों डी होते हैं। अल्फा तो डी, अल्फा डी ग्लूकोज होता है और बीटा डी क्या होता है दोस्तों, फ्रक्टोज होता है, ठीक है। इसका ग्लूकोज का कार्बन नंबर वन और फ्रक्टोज का कार्बन नंबर टू आपस में ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड से अटैच हो जाते हैं। इसका मतलब इसमें एल्डिहाइड ग्रुप भी फ्री नहीं होता, फ्री नहीं होता तो ये कैसा होता है दोस्तों, नॉन रिड्यूसिंग शुगर भी बोला जाता है और इसको इन्वर्ट शुगर भी बोलते हैं, ठीक है। चलो आगे बात करें तो कौन सा आंसर आ जाएगा, फर्स्ट।
नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो सेल्यूलोज, सेल्यूलोज की बात कर रहा है, स्ट्रेट चेन में प्रेजेंट होती है, पोलो से पहले पॉलीसेकेराइड है और किससे कंपोज होती है दोस्तों। अब सेल्यूलोज में क्या होता है, polymer of beta D glucose का पॉलीमर होता है दोस्तों। एक ग्लूकोज की कार्बन नंबर वन, सेकंड ग्लूकोज की carbon number two, carbon number four आपस में ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड से अटैच होते हैं, यानी कि वन और फोर, एक ग्लूकोज का कार्बन नंबर वन, सेकंड ग्लूकोज का कार्बन नंबर फोर आपस में ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड से अटैच होते हैं। बीटा यूनिट है तो इसका मतलब इसमें लिंकेज कौन सा मिलेगा, बीटा। सुक्रोज की बात करें तो देखो alpha D glucose plus beta D fructose, तो अल्फा और बीटा दोनों टाइप के लिंकेज उसमें प्रेजेंट है। माल्टोज की बात करें तो उसमें क्या है, ग्लूकोज ग्लूकोज है और कौन सा है, अल्फा डी ग्लूकोज है। इसका मतलब one carbon alpha D glucose का और दूसरा कार्बन भी क्या है, अल्फा डी ग्लूकोज का है, तो वन फोर उसमें भी क्या होता है, लिंकेज बनता है। तो अल्फा वाली यूनिट अगर पार्टिसिपेट कर रही है तो अल्फा लिंकेज बनेगा, बीटा वाली पार्टिसिपेट कर रही है तो बीटा। अब सेलुलोज में कौन पार्टिसिपेट करता है, बीटा लिंकेज पार्टिसिपेट करता है, यानी कि बीटा है, ठीक है। तो चलो देखो alpha D glucose unit join to alpha glycosidic bond, ना जी बीटा बनेगा, D D glucose join beta glycosidic bond, इसका मतलब यही सही हो गया। गैलेक्टोज इसमें होती नहीं है, वो तो लैक्टोज में होती है ग्लूकोज के साथ, है ना, डाइसेकेराइड होता है वो। तो यहाँ पे कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, सेकेंड आंसर। नेक्स्ट इसी की बात करें दोस्तों तो ये आपने क्या दे रखा है, देखो बहुत ही प्यारा सा सवाल है, किसका है भला, पॉलीमर का। देख लो दोस्तों ये पॉलीमर एक्स दे रखा है, prepared by heating with monomers Y, यानी कि एक्स है मोनोमर वाई से आपने क्या करवा दिया दोस्तों, वाई को गर्म करके एक्स बनाया, यानी कि आपने क्या कर दिया, वाई को गर्म किया और एक्स बन गया, ठीक है। अब क्या कर रहा है, ये रासायनिक तौर से क्या है भला, एक्स अक्रिय और संरक्षण अभियोग विरोधी होता है और बर्तन के स्तर पर ना चिपकने वाली बर्तन बनाने के लिए उपयोगी किया जाता है दोस्तों। देख लो नॉन स्टिक सरफेस आपको पता है एक ही बंदे के लिए यूज किया जाता है और वो है टेफ्लॉन। क्या है, टेफ्लॉन। अब टेफ्लॉन में क्या होता है दोस्तों, C F two double bond C F two monomer unit होती है, इसका पॉलीमराइजेशन करवा दो और पर सल्फेट उसी में यूज करते हैं दोस्तों, फ्री रेडिकल यानी कि पर सल्फेट की प्रेजेंस में आप हीट कर दो तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, ये मिल जाएगा C F two C F two, यानी कि यहां एन लगा दो, इसको क्या बोलेंगे दोस्तों, टेफ्लॉन बोला जाता है, टेफ्लॉन। अब इसमें क्या होता है देखो, टेट्राफ्लोरोइथीन होता है कि इथीन है, इथीन है, डबल बॉन्ड आ रहा है, इसका मतलब देखो टेफ्लॉन टेट्राफ्लोरोइथीन, इसका मतलब ये राइट आंसर हो गया। इसमें क्या दे रखा है, ओरलोन, ओरलोन नहीं होता दोस्तों, टेफ्लॉन, इसमें टेट्राफ्लोरोइथेन दे दिया, इसका मतलब ये इनकरेक्ट हो गया। डेक्रोन एथिलीन ग्लाइकोल होता है तो वो न चिपकने वाली सरफेस के लिए यूज नहीं कर सकते आप, ठीक है। तो कौन सा आ जाएगा दोस्तों, फर्स्ट आंसर आ गया टेफ्लॉन।
DANGAL2 के इनऑर्गेनिक और फिजिकल का पार्ट सॉल्व करते हैं अपन लोग। तो बड़े सिंपल से आसान से एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन और जो एग्जाम ओरिएंटेड है वो अपने सामने एक एक करके क्वेश्चन आएंगे और अपन उसको बड़े ही प्यार से सॉल्व करेंगे। तो चलो कंटिन्यू करते हैं। 140 नंबर क्वेश्चन पूछा है, हालांकि सॉलिड स्टेट का क्वेश्चन है, बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है ब्रावेज लेटिस के बारे में। आप सबको पता है कि पिछले साल 2022 में भी इस पर क्वेश्चन आया था, उसी टेबल से क्वेश्चन आया था और उससे पहले ही कल्चर, अ, एनटीए फॉलो कर रहा था, लेकिन वो मेंस में होता था। लेकिन इस बार इसमें क्वेश्चन जो है इसमें आने लग गया, तो अपने को इस टाइप के क्वेश्चन आने चाहिए, उस टेबल को अच्छे से याद करना चाहिए। तो पूछा गया है कि किसमें सबसे ज़्यादा टाइप की ब्राइवेस लेटिस फॉर्म होती है, किस वैरायटी के अंदर, किसके अंदर, किस क्रिस्टल के अंदर सबसे ज़्यादा टाइप की वैरायटी बनती है। तो मुझे याद रहता है माचिस की डब्बी में सबसे ज़्यादा याद रहता है ना, माचिस की डब्बी में सबसे ज़्यादा पॉसिबिलिटी, और माचिस की डब्बी जो होती है ऑर्थोरोम्बिक होती है, जिसको द्विसम लंबाक्ष बोलते हैं। और माचिस की डब्बी क्यों होती है, क्योंकि इसमें कोई भी लेंथ जो है वो इक्वल नहीं होती, A not equals to B not equals to C, लेकिन एंगल्स जो होते हैं as it is alpha beta और gamma as it is same होते हैं और वो एकदम माचिस की डिब्बी जैसी ही दिखती है। तो इसमें आंसर चला जाएगा फोर्थ, द्विसम लंबाक्ष ऑर्थोरोम्बिक। ओके डियर, और पॉसिबिलिटी सा, सारी किसी में नहीं आती, इसमें सारी पॉसिबिलिटी, चार पॉसिबिलिटीज आती है ऑर्थोरोम्बिक में। कौन कौन सी पॉसिबिलिटी आती है, उसके अंदर एससीसी भी आ जाता है, बीसीसी भी आ जाता है, एफसीसी भी आता है, इवन ईसीसी भी इसी के अंदर आ जाता है। चारों पॉसिबिलिटी केवल इसी के अंदर आती है। ओके, इस क्रिस्टल के अंदर चारों जो यूनिट सेल है वो पॉसिबल होती है। ओके डियर, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन 115। ये क्वेश्चन बड़ा सिंपल सा है, सॉलिड स्टेट का है और इसमें पूछा गया है कि कितने नंबर ऑफ एफसीसी फॉर्म होंगे उसकी 8 ग्राम में, जिसका मॉलिक्यूलर मास जो है वो 80 ग्राम पर मोल है। तो सोल्व करते हैं। इसमें मॉलिक्यूलर मास कितना दे रखा है, 80 ग्राम पर मोल, और पूछा है कि एफसीसी जो ये स्ट्रक्चर रखता है तो 8 ग्राम में कितनी एफसीसी होगी, यूनिट सेल कितनी होगी। बड़ा सिंपल सा है। मैं लिखता हूं कि इसके 8 ग्राम में पहले ही चेक कर, पहले ही बात आपको पता होनी चाहिए कि एक एफसीसी फॉर्म करने के लिए 4 एटम चाहिए, या फिर एक एफसीसी में ऐसा बोल सकते हो 4 एटम प्रेजेंट होते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो पहले अपन देख लेते हैं कितने एटम हैं, और जितने एटम इसके एक्चुअली होंगे, जैसे 10 एटम, 20 एटम, जितने भी एटम होंगे उसको डिवाइड बाई 4 कर देंगे तो उससे नंबर ऑफ एफसीसी फॉर्म या एफसीसी कितनी क्रिस्टल है, कितने जालक है वो पता चल जाएंगे। और ऐसा इसलिए क्योंकि 4 एटम मिलकर एक एफसीसी फॉर्म करते हैं। ओके डियर, तो मैं लिखता हूं moles of X, moles of जो भी एलिमेंट एक्स है वो है, गिवन मास कितना है इसका 8 ग्राम, मॉलिक्यूलर मास कितना है बेटा जी 80 ग्राम पर मोल, कितना आ जाएगा 0.1 मोल। अब अपन चेक करते हैं इसमें नंबर ऑफ एटम्स, तो मोल को एन से मल्टीप्लाई कर दें, एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा नंबर ऑफ एलिमेंट्स एटम्स। तो देखते हैं number of, number of atoms वो आ जाएगा जितने नंबर ऑफ मोल हैं मल्टीप्लाई भी कर दो एवोगैड्रो नंबर एन ए। मेरा आंसर एन ए के टर्म में है तो मैं इसकी वैल्यू पुट नहीं कर रहा। और 4 मिलके एक एफसीसी फॉर्म करते हैं तो जितने भी एटम से डिवाइड बाई 4 कर दोगे तो total number of FCC unit नहीं आ जाएगी क्या। तो लिखता हूं number of, number of एफसीसी या यूनिट सेल ऑफ एफसीसी कितना हो जाएगा, जितने नंबर ऑफ एटम्स हैं उसमें फोर का डिवाइड इसलिए लगा रहा हूँ, चार जने मिलके, चार एटम मिलके क्या बना रहे हैं, एक एफसीसी को फॉर्म करते हैं। तो ये आंसर चेक करना है कौन से ऑप्शन में फिट बैठ रहा है, तो 115 हो जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट चलते हैं 116 नंबर क्वेश्चन पे। इसमें बोला गया है कि सोडियम क्लोराइड जो है उसमें NaCl के अंदर पूछा जाए कौन सा रिलेशन सही है NaCl को लेते हुए। हालांकि ये एक सिंपल सा आयनिक जो सॉलिड होते हैं सॉलिड स्टेट में, ये भी सॉलिड स्टेट का बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है। आयनिक सॉलिड जो बनते हैं उसके अंदर अपन देखते हैं कि रेडियस रेशो का बहुत अच्छा गेम है, क्योंकि रेडियस रेशो से अपन जस्टिफाई करते हैं कौन सा वॉइड है और इस वॉइड से जस्टिफाई करते हैं कि कौन सा यूनिट सेल या क्रिस्टल लैटिस कौन सा है। हिंदी में बोलूँ तो त्रिज्या अनुपात से अपन पता करते हैं कि कौन से रिक्तिका है और रिक्तिका के आधार पर अपन पता करते हैं कि क्या क्रिस्टल लैटिस बना होगा। तो जैसा कि इसने क्वेश्चन में सामने दिया है कि जो रेडियस रेशियो है वो कितना है 0.52, और ये 0.52 0.414 वाली रेंज में आ चुका है, जो अपन लिखा करते हैं 0.414 वाला रेडियस रेशियो की एक रेंज लिखा करते हैं पर्टिकुलर 0.731 से कम होना चाहिए और 0.414 से इक्वल या ज़्यादा वाला केस है, सिचुएशन है। इस सिचुएशन पर बोलते हैं कि जो रेडियस रेशो है 0.414 से थोड़ा सा ज़्यादा है तो OHV का ही रेडियस रेशो होता है 0.414। इसका मतलब जो छोटे साइज का आयन है वो OHV के अंदर प्रेजेंट है, लेकिन एग्जैक्ट OHV में तब प्रेजेंट होता है बिना किसी पैकिंग ओपन हुए 0.414 रेशियो आ जाता। लेकिन थोड़ी सी रेशियो जो ज़्यादा दे रखा है 0.414 से ज़्यादा दे रखा है, मतलब पैकिंग थोड़ी सी ओपन हुई होगी। तो ओपन होने का मतलब क्या है, यदि मैं एक फेस को रिप्रेजेंट करना चाहूँ, आप सबको पता है कि जो एफसीसी फॉर्म होता है, जो एफसीसी ये क्रिस्टल बनता है, उसके अंदर जो टीएचवी और ओएचवी दोनों प्रेजेंट होते हैं, लेकिन इस रेडियस रेशियो के अकॉर्डिंग ओएचवी ही ऑक्यूपाई हुआ है स्मॉल साइज एटम के द्वारा। छोटे आकार ने किसको ऑक्यूपाई किया है, किसमें भरा है, वो जो ओएचवी अष्टफलक की रिक्तिका है वहां। और अष्टफलक की रिक्तिका कहाँ होती है, यहाँ पर ऑक्टाहेड्रल वॉइड है, यहाँ पर ये जो एज सेंटर है उस फेस के वहां पर प्रेजेंट होती है। और जो ये एटम होता है जो एफसीसी फॉर्म कर रहा है बेसिकली वो कहाँ कहाँ प्रेजेंट है, यहाँ पे प्रेजेंट है और साथ में यहाँ पे प्रेजेंट है जो फेस का सेंटर है। और ये जो नेगेटिव चार्ज पार्टिकल है वो इस एज के सेंटर पे प्रेजेंट है, और ये जो एज के सेंटर पे प्रेजेंट है ये इसको टच करेगा सबको, ये कुछ इस तरह सबको टच कर रहा होगा। ओके डियर, इसमें थोड़ा सा ऐसे बना सकते हैं, इसको टच कर रहा है, तो ये एनाइन हो गया छोटे साइज का, और बड़े साइज का क्या हो गया, सॉरी छोटे साइज का कैटायन और बड़े साइज का एनायन। ठीक है, तो ये Cl minus आ गया यहाँ पर, और यहाँ पर कौन आ जाएगा, Na plus. अब इसमें खास बात क्या देखना, ये जो एज लेंथ होती है इस फेस से अपन देख सकते हैं, ये जो एज लेंथ ए होती है यहां से लेकर यहां तक, वो कितनी आएगी, टू कैपिटल आर जो लार्ज साइज है टू स्मॉल आर जो छोटे साइज का है इज इक्वल्स टू क्या लिख सकते हैं, ए। अब मैं क्या बोल सकता हूं कि टू कैपिटल आर, अब ये जो कैपिटल आर है वो रेडियस जो है वो एनाइन की है और स्मॉल आर कैटाइन की रेडियस जो छोटे साइज का है, धनायन की रेडियस जो छोटे आकार का है। तो मैं कह सकता हूँ two capital R plus two small R is equals to A by two. लेकिन एक बात और है, इसमें दो तरह के रिलेशन अपन डिफाइन करते हैं। एक और रिलेशन डिफाइन करते हैं यहां से, जो फेस डायगोनल है, जो फलक का विकर्ण है, उससे अपन डिफाइन करते हैं। तो फलक के विकर्ण से क्या करते हैं, A is equals to two root two R, और यहाँ आर जो है बड़े साइज वाले एटम जो एफसीसी फॉर्म कर रहा है उसकी रेडियस। लेकिन ये रिलेशन यहाँ वैलिड नहीं हो पाएगा। क्यों वैलिड नहीं हो पाएगा? क्योंकि बीच में स्पेस जो खाली आ चुका है। ओके डियर, बीच में जो गैप आ चुका है इस वजह से रिलेशन वैलिड नहीं है। केवल यही रिलेशन वैलिड होगा, उसके अकॉर्डिंग जो एनाइन और कैटाइन की रेडियस का एड जो एडिशन है वो एज लेंथ का हाफ हो जाएगा। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सेट बैठेगा, radius of cation plus radius of anion edge length by two. तो सेकंड आंसर अपना सही होगा। नेक्स्ट चलते हैं 117 नंबर क्वेश्चन, सिंपल सा क्वेश्चन है, सॉल्यूशन का क्वेश्चन है। ये ग्राफ अपन लोग बनाते हैं बहुत अच्छे से, और अपन इस ग्राफ में बात समझाते भी हैं कि जो प्योर सॉल्वेंट है उसके अंदर जैसे ही नॉन वोलेटाइल मिलाओगे तो वेपर प्रेशर डिक्रीज हो जाएगा, और ज़्यादा मिलाओगे तो और ज़्यादा डिक्रीज हो जाएगा। तो मैं पहले क्वेश्चन पढ़ता हूँ। The vapour pressure curve of the same solute in the same solvent are shown below, the concentration of solution are in order of. ये पूछा जा रहा है कि किस जो ग्राफ दे रखा है इस ग्राफ से आपको जस्टिफाई करना है कि कंसंट्रेशन क्या रही होगी वन सॉल्यूशन की, टू सॉल्यूशन और थ्री सॉल्यूशन की। बड़ा सिंपल सा तरीका बेटा, जो जितना ज्यादा वेपर प्रेशर जिसका डिक्रीज हुआ है प्योर सॉल्वेंट से, इसका मतलब उसमें ज्यादा नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस ऐड किया गया होगा। तो जो थर्ड वाला ग्राफ है वो सबसे नीचे है, इसका मतलब इसमें सबसे ज्यादा नॉन वोलेटाइल सब्सटेंस ऐड किया है, इसकी कंसंट्रेशन भी क्या रही होगी सबसे ज्यादा। तो कंसंट्रेशन के मामले में थर्ड सबसे ज्यादा, फिर सेकंड है, और फर्स्ट की कंसंट्रेशन सबसे कम है क्योंकि इसमें जो वेपर प्रेशर का डिक्रीज है, जो कमी आई है वो सबसे कम है। तो आंसर कौन सा बैठेगा, थर्ड की सबसे ज्यादा, फिर सेकंड और सबसे कम फर्स्ट। तो आंसर आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट चलते हैं 118। ये सिंपल सा इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री क्वेश्चन है, बहुत आसान क्वेश्चन है। क्वेश्चन में बोला गया है कि BaCl2, H2SO4, HCl है, उनकी अपने को मोलर कंडक्टिविटी दे रखी है, मोलर चालकता दे रखी है X1, X2 and X3। तो इनफाइनाइट डाइल्यूशन पर क्या पूछा है, तुल्यांक पूछा है इनकी, और यही इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे ही मोलर दे रखी है और तुल्यांक पूछी हुई है। आपको पहले इसका रिलेशन पता होना चाहिए। लैम्डा एन, जो इक्विवेलेंट, अपन इसको इक्विवेलेंट नॉर्मल भी बोलते हैं, इक्विवेलेंट बोलते हैं, कुछ लोग इसको इस तरह से डिनोट करते हैं। ओके डियर, वो होता क्या है basically lambda M infinite divide by जो वैलेंसी फैक्टर उसको अपने को करना पड़ता है डिवाइड। तो पहले मैं लैम्डा एम लिख लेता हूँ इसका। तो लैम्डा एम में कौन कौन आ जाएगा, B A C L two, H two S O four and H C L. तो lambda M at infinite dilution किसका लिखने जा रहा हूं मैं, B A S O four का। तो बी एस ओ फोर में क्या हो जाएगा, lambda M infinite of B A C L two, इसमें एक B A plus two ion है और दो C L minus ion, okay dear, plus lambda M infinite of H two S O four, इसमें दो एच प्लस आयन है और एक S O four minus two ion है, एंड माइनस करना पड़ेगा मेरे को lambda M infinity of H C L. ऐसा इसलिए है कि यहाँ पर एक्स्ट्रा सी एल आ चुका है और यहाँ पर एक्स्ट्रा क्या आ चुका है, एच प्लस, लेकिन दो बारी एच प्लस आया और दो बारी सी एल माइनस आया, दोनों को सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो B S C L two का कितना दे रखा है बेटा जी, B S C L two का एक्स वन दे रखा है, plus H two S O four का कितना दे, दे रखा है, एक्स टू दे रखा है, और माइनस कर देंगे two times of X three. लेकिन ये जो वैल्यू आई है अपने पास वो लैम्डा एम की आई है, अपने को क्या चाहिए, लैम्डा इक्विवेलेंट चाहिए, तो इसमें अपन डिवाइड कर देते हैं वी एफ का, तो कितना आ जाएगा X one plus X two minus two X three divide by B S O four का जो चार्ज है वो इसकी वैलेंस फैक्टर का रोल प्ले करेगा, तो इस पर चार्ज कितना है टू, तो इसका वी एफ भी कितना आ जाएगा टू, तो आंसर आ जाएगा इसमें फोर्थ। तो वन हंड्रेड एटीन का आंसर हो जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट वन हंड्रेड नाइन क्वेश्चन है, ये भी एक मतलब इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का बहुत आसान क्वेश्चन है, जो उस सेगमेंट जो कंडक्टिविटी वाला सेगमेंट उसका फिर से एक क्वेश्चन आया सिंपल सा। इसमें कहा गया है कि AgCl जो है उसका सैचुरेटेड सॉल्यूशन जो है संतृप्त विलयन है, उसके बारे में चर्चा की है। यदि उसके लिए अपने को विशिष्ट चालकता बोले तो के दे रखा है three point four into ten power minus six. Okay dear, अब बोला है कि lambda M infinite of Ag plus and Cl minus, Ag plus and Cl minus दे रखा है, तो इससे मैं लिख सकता हूँ lambda M infinite of AgCl। बड़ा सिंपल सा तरीका है, दोनों आयनों को ऐड कर देंगे, कितना हो जाएगा sixty two point three plus sixty seven point seven, इससे कितना आ जाएगा वन थर्टी। अब अपने पास ये लैम्डा एम इनफाइनाइट आ चुका है और क्या आ चुका है, पूछा क्या गया AgCl की मोलरता। बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला है लैम्डा एम का, अपन जो कैलकुलेट करते हैं, lambda M is equals to K into thousand अपॉन मोलैरिटी। ये अपन बड़ा सिंपल सा फॉर्मूला है जो अपन रिलेट करते हैं लैम्डा एम को जब डिफाइन करते हैं, इसको अपन बताते हैं, इसकी डेफिनेशन जब देते हैं मोलर कंडक्टिविटी की। लेकिन एक बड़ी खास बात है, जैसे AgCl वगैरह जो होते हैं, जो लेस सोल्यूबल सोल्ट है या इनसोल्यूबल सोल्ट होते हैं, उनके लिए लैम्डा एम और lambda M infinity same value रखते हैं, क्योंकि ये अपने हमेशा इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे ही प्रेजेंट होते हैं। और ऐसा इसलिए होता है कि आप कितना भी आप मैक्सिमम इसको डिसॉल्व करते हो, इनकी कंसंट्रेशन जो रहा करती है, फॉर एग्जांपल जैसे AgCl है, अप्रोक्स AgCl की जो सॉल्युबिलिटी और टेन पावर माइनस मतलब सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट जो है टेन पावर माइनस इलेवन या ट्वेल्व होता है, तो इससे सॉल्युबिलिटी कितनी आ जाएगी, टेन पावर माइनस फाइव या सिक्स आ जाएगी। इतनी कम सॉल्युबिलिटी का मतलब ऑलमोस्ट जीरो कंसंट्रेशन है, और कोई चीज almost zero concentration ten power minus six molarity है या ten power minus seven molar mole per litre dissolve है, तो अपने इतनी कम कंसंट्रेशन को अपन क्या बोलते हैं, ऑलमोस्ट जीरो कंसंट्रेशन पे है। और कोई चीज ऑलमोस्ट जीरो कंसंट्रेशन पे, इतनी कम कंसंट्रेशन पे है, तो अपन बोल सकते हैं कि वो इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे प्रेजेंट है। और जब कोई इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे प्रेजेंट होता है तो अपन उसके लिए लैम्डा एम इन्फिनिटी डिफाइन करते हैं। तो इसके लिए अपन इस सिचुएशन में बोल सकते हैं AgCl वगैरह के लिए lambda M infinity is equals to K into thousand upon M. हालांकि ये जो मोलैरिटी होती है ये कहीं ना कहीं जो सैचुरेटेड सॉल्यूशन उसके लिए अपन डिफाइन करते हैं, और यहाँ पर इस मोलैरिटी की जगह अपन लोग जो सॉल्युबिलिटी है वो भी पुट कर सकते हैं, इस पर भी कोई दिक्कत नहीं है। ओके डियर, तो लैम्डा एम इन्फिनिटी कितना आ गया अपना 130 is equals to K, conductivity है 3.4 into ten power minus six और थाउजेंड वैसा वैसा है अपॉन मोलैरिटी। तो मोलैरिटी को सॉल्व करें तो कितना आ जाएगा, M is equals to three point four into ten power minus six into thousand. हालांकि टेन पावर माइनस सिक्स की जगह आप टेन पावर माइनस थ्री लिख सकते थे उस थाउजेंड को साथ में इंक्लूड करके <clears throat> अपॉन वन थर्टी। इसको जो अपन सोल्व करेंगे तो इससे वैल्यू आ जाएगी molarity two point six into ten power minus five molar. Okay dear, चलो नेक्स्ट है वन हंड्रेड ट्वेंटी। ये क्वेश्चन भी सिंपल सा इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का उसी तरह का क्वेश्चन जो अपन ने डील किया था, लेकिन थोड़े से चेंज के साथ। क्वेश्चन बोला कि पॉइंट वन मोलर जो एसिटिक एसिड है उसकी मोलर कंडक्टिविटी दे रखी है, लैम्डा एम गिवन है, और उसके बाद में क्या गिवन है, अनंत तनुता पर इसका मोलर कंडक्टिविटी, मतलब इसके लिए अपने को दोनों डेटा गिवन है, लैम्डा एम भी गिवन है और लैम्डा एम इनफाइनाइट भी गिवन है। ओके डियर, और पूछा है कि वियोजन स्थिरांक का मान क्या होगा एसिटिक एसिड के लिए, जो के ए है, डिसोसिएशन कांस्टेंट बोला करते हैं। हर जो भी एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है उसका अपन डिसोसिएशन कांस्टेंट डिफाइन किया करते हैं, तो इसका अपने को डिसोसिएशन कांस्टेंट बेसिकली पूछा हुआ है। तो ठीक है, सॉल्व करते हैं। तो अपन क्या बोलेंगे, पहले तो लैम्डा एम इनफाइनाइट क्या वैल्यू दे रखी है, 380.8 और लैम्डा एम अपने क्या गिवन है 7। तो अल्फा जो है इसका फॉर्मूला अपन लोग लिखाते हैं lambda M upon lambda M infinite. ये वैल्यू कितना आ जाएगा seven upon three eighty point eight. Okay dear, ये अपने पास आ चुका है अल्फा। अब जो ये एसिटिक एसिड है जब डिसोसिएट होगा C S three C W H जो टूटेगा तो ये क्या प्रोवाइड करेगा C S three C W minus acetate ion plus H plus. यानी इसकी जो भी कंसंट्रेशन पॉइंट वन दे रखा है अपन मान सकते हैं को सी कंसंट्रेशन दे रखा है, तो सी माइनस सी अल्फा जब इक्विलिब्रियम स्टेब्लिश करेगा तो इधर सी अल्फा और इधर भी सी अल्फा बनेगा। ओके डियर, जब अपन इक्विलिब्रियम कांस्टेंट इसका डिफाइन करेंगे जो साम्य स्थिरांक है वो एसीटेट आयन की concentration that is C alpha dot H plus की concentration is also C alpha upon C into one minus alpha. ये से कट जाना है तो आ जाएगा C alpha square upon one minus alpha. अब इसमें एक चीज नोटिस कर सकते हैं कि जो अल्फा की वैल्यू है वो एक के सामने बहुत कम है, नेग्लिजिबल वैल्यू है, तो अपन इसकी जगह ये लिख सकते हैं जो अल्टीमेटली के ए आएगा, K A is equals to C alpha square. अपन जो अल्फा है वो लैम्डा एम और लैम्डा एम इन्फिनाइट से कैलकुलेट कर चुके हैं, तो के ए बेसिकली क्या आ जाएगा, सी कंसंट्रेशन पॉइंट वन है और alpha square seven upon three eighty point eight का स्क्वायर, इससे अपना के ए आ जाएगा three point three eight into ten power minus five. Okay dear, तो बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन और ये एनसीईआरटी के अंदर दे रखा है एग्जाम्पल्स के अंदर। जैसे अपन देखते हैं कि एनसीईआरटी के अंदर तीन तरह के क्वेश्चन मिलते हैं, दो तरह के तो चैप्टर के बीच में मिला करते हैं और तीसरा टेक्स्ट बुक के पीछे मिलता है, और दो तरह के जो चैप्टर के बीच में मिलते हैं उसमें एक अनसोल्ड होता है एक सोल्ड होता है। ये सोल्ड टाइप का क्वेश्चन एनसीईआरटी के बीच में दे रखा है। आप नोटिस करो चाहे इनऑर्गेनिक है चाहे फिजिकल है, तो ये बीच में क्वेश्चन दे रखे होते हैं ना एनसीईआरटी के, वो आपके एग्जाम में आते हैं। ओके डियर, चलो नेक्स्ट अपन बात करते हैं 121। फिर से उसी टाइप का क्वेश्चन है जो अपन ने मोलर कंडक्टिविटी या जो इलेक्ट्रो वाला जो पार्ट है, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री वाला जो पार्ट है, देखो इस पार्ट पे फिक्स एक क्वेश्चन आना इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, इस जैसे इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री दो क्वेश्चन आया करते हैं, आप नोटिस करो, एक इन जनरल पहले ईसीएस पे क्वेश्चन आया करता था, लेकिन अभी पिछले साल एक तो क्वेश्चन नर्स इक्वेशन पे था और दूसरा कंडक्टिविटी वाले पार्ट से था। हाँ, अब जो कंडक्टिविटी वाला पार्ट आप पिछले 10 सालों में देख लो, उन पे एक क्वेश्चन फिक्स आ रहा है। ठीक है डियर, तो इस वजह से इसके क्वेश्चन ज़्यादा रखे गए हैं ताकि आपको इस टाइप की अच्छी प्रैक्टिस हो जाए और कोई गलती ना बचे। इसमें क्या बोला गया है कि कंडक्टिविटी है वो आपको दे रखी है कि three point zero six in ten power minus six और इसकी लैम्डा एम इक्विवेलेंट दे रखा है आपको पॉइंट फाइव थ्री। तो लैम्डा एम क्या हो जाएगा इसका, इसको वी एफ जो है इससे अपन को क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले अपन ने एक फॉर्मूला लिखा था, यहाँ लिख देता हूँ लैम्डा एम या लैम्डा इक्विवेलेंट लिखा था ना अपन ने, lambda M upon valency factor. तो लैम्डा एम क्या आ जाए इक्विवेलेंट को अपन वी एफ से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो इक्विवेलेंट 1.53 है और इसका वैलेंसी फैक्टर जो है इसके चार्ज को लिया जाएगा, तो 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ जाएगा 3.06। ये अपने पास लैम्डा आ चुका है। अब एक बात फिर से मैं बोलूंगा कि अपन को ये बात पता है कि जो इनसॉल्युबल सॉल्ट है बहुत कम जो घुलते हैं उनके लिए लैम्डा एम ऑलमोस्ट इक्वल टू होता है लैम्डा एम इनफाइनाइट के, ठीक है डियर। तो मैं बोल सकता हूँ कि lambda M infinite approx lambda M के इक्वल है, इस पर कोई दिक्कत नहीं है। और अभी थोड़ी देर पहले एक फॉर्मूला लिखा था lambda M is equals to K into thousand upon molarity, और फिर मैंने कहा था कि जो इनसॉल्युबल सॉल्ट होते हैं उन सिचुएशन इस फॉर्मूले को अपन ऐसे लिख सकते हैं lambda M infinity is equals to K into thousand. वैसे ये बहुत गहरी बात है, ये बहुत गहरी बात है कि आप क्यों ये लिख रहे हो, ऐसा किस बेस पे किस आधार पे चर्चा कर रहे हो। तो बड़ी सिंपल सी बात है कि जब आप लेस सॉल्युबल सॉल्ट लेते हो, जब कम घुलनशील लवण लेते हो, तो वो इतनी कम कंसंट्रेशन रखते हैं, ऑलमोस्ट जीरो कंसंट्रेशन होती है उनकी कम सॉल्युबिलिटी कारण कि वो अपने इनफाइनाइट डाइल्यूशन पे ही प्रेजेंट होते हैं। ओके डियर, तो इसको सॉल्व करते हैं। <clears throat> अपने की वैल्यू 1.53 इंटू टू जो एग्जैक्ट वैल्यू वो लिख देते हैं, 3.06 is equals to के कितना है 3.06 मल्टीप्लाई टेन पावर माइनस सिक्स और थाउजेंड वैसे ही रख देते हैं अपॉन सॉल्युबिलिटी। यहाँ से एस आ जाएगा टेन पावर माइनस थ्री। आपने पूछा क्या गया है के एस पी, तो बी एस ओ फोर के लिए जो के एस पी है वो एस स्क्वायर का ही आएगा, क्योंकि बी एस ओ फोर जब पानी में जाता है तो क्या आयन देता है, एक तो B A plus two A B type का सोल्ट हो गया, तो S O four minus two, तो इसका जो के एस पी है वो एस स्क्वायर ही आएगा, तो एस कितना है टेन पावर माइनस थ्री, उसका square ten power minus six, तो वन ट्वेंटी वन में क्या आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट वन ट्वेंटी टू, इसमें ये फिर से मतलब ई सी एस इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री क्वेश्चन है, लेकिन ई सी एस बेस्ड क्वेश्चन है, और ई सी एस बेस्ड क्वेश्चन दो चर्चाएं की जाती है, या तो आपको ई नोट की वैल्यूज दी जाती हैं, यदि नहीं दे रखी तो आपको ई सी एस याद होनी चाहिए, उसी बेस पे आपका आंसर आने वाला है। ओके डियर, तो ये जो है इसमें तो बड़ा आसानी से आपको दे रखा है कि इलेक्ट्रो पोटेंशियल की वैल्यू दे रखी है, ये जो वैल्यूज है वो किसकी, आरपी की वैल्यू है, और अपने पास इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज जो होती है, विद्युत रासायनिक जो श्रेणी है, उसके अंदर भी किसकी वैल्यू मिलती है अपने को, आरपी की वैल्यू मिलती है। और आपको बताओ तो जिसकी आरपी की वैल्यू जितनी कम होती है, नेगेटिव होती है जितनी ज़्यादा, वो उतना अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होता है। लिथियम सबसे टॉप पे आता है, यदि अपन नेगेटिव वैल्यू या ऐसा बोल दो कि अपन इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखें तो सबसे कम वैल्यू लिथियम की होती है और सबसे हाईएस्ट वैल्यू किसकी होती है, फ्लोरीन की होती है। तो लिथियम अच्छा, सबसे अच्छा क्या होता है, रिड्यूसिंग एजेंट होता है। देख लेते हैं अब ये जो वैल्यूज दे रखी है इसमें पूछा क्या है कि जो दी गई डेटा उसके अकॉर्डिंग Fe plus two ये रहा, एल्यूमिनियम ये रहा, बी आर माइनस ये रहा, तो इसमें अपचायक सामर्थ्य रिड्यूसिंग स्ट्रेंथ का ऑर्डर बताना। तो जिसकी जितनी कम वैल्यू होगी उतना अच्छा रिड्यूसिंग स्ट्रेंथ रखेगा। तो सबसे कम वैल्यू तो एल्यूमिनियम की है, तो सबसे अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट कौन हो जाएगा, एल्यूमिनियम। उसके बाद में कौन है, इन दोनों में कम वैल्यू किसकी है, Fe plus two, Fe plus two का पॉइंट सेवन सेवन है, तो इसके बाद सेकंड रैंक किसकी आ जाएगी, Fe plus two की। और थर्ड रैंक पे कौन आ जाएगा जिसकी सबसे ज़्यादा वैल्यू है वन पॉइंट जीरो एट, तो सबसे अच्छा तो हो जाएगा एल्यूमिनियम। और हालांकि इन ऑप्शंस में देखो सबसे अच्छा एल्यूमिनियम एक ही जगह दे रखा है, और अच्छा इतना आपने देख लिया तो क्या दिक्कत है, सबसे अच्छा जो इंक्रीजिंग ऑर्डर सबसे अच्छा कौन हो जाएगा, एल्यूमिनियम, रिड्यूसिंग एजेंट फिर Fe plus two, सबसे कमजोर कौन हो जाएगा, बी आर माइनस. तो आंसर चला जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट 123, ये क्वेश्चन केमिकल काइनेटिक्स का है और इस टाइप के क्वेश्चन काफ़ी मतलब आया करते हैं जिससे अपन कंसंट्रेशन दे रखी होती है, इनिशियल रेट लो बोलते हैं इसको, इनिशियल रेट मेथड बोलते हैं, जिससे अपन किसी भी एक रिएक्शन जो किसी पर्टिकुलर ऑर्डर को फॉलो करती है और प्रैक्टिकल डेटा के बेस पर जो प्रायोगिक डेटा दे रखा होता है उसके आधार पर इसका अपन क्या बनाते हैं, दर पद रेट लो बनाते हैं। और अपन बता दें इसका ऑर्डर क्या है, तरीका क्या है, मेरे साथ काम करना पड़ा सिंपल से तरीके से होगा, होगा। देखो अपने को पता करनी इसकी पावर क्या है और दूसरा पता करनी इसकी पावर क्या है। क्यों? क्योंकि इसका जो रेट एक्सप्रेशन बनेगा इसमें दो रिएजेंट काम में आए हैं, एक तो है रिएक्टेंट के फॉर्म में Cl2, इसकी पावर मेरे को नहीं पता, x मान लेते हैं, और NO इसकी पावर में कुछ y मान लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। अपने को x और y क्या करना है, कैलकुलेट करना है। x और y को क्या करना है, कैलकुलेट करना है। तो x और y calculate करते हैं, तो पहले 0.05, 0.05 इनकी कंसंट्रेशन दे रखी है। अब मैं NO की कंसंट्रेशन को सेम रखते हुए देखता हूं C L T, Cl2 को चेंज करते हुए। तो यदि NO की कंसंट्रेशन सेम रखी और Cl2 की कंसंट्रेशन को 3 टाइम्स किया, सही है, यदि इसको मैं 3 टाइम्स करता हूं Cl2 की कंसंट्रेशन को और रेट भी 3 टाइम्स हुई तो गारंटी x की वैल्यू क्या रही होगी, 1। यदि मैं Cl2 को 3 टाइम्स करता हूं, रेट 9 टाइम्स होती है तो यहां पर वैल्यू रहेगी 2। यदि मैं Cl2 को 3 टाइम्स करता हूं और रेट 27 टाइम्स होती है तो पावर क्या रही होगी, 3, क्योंकि वो पावर में बाहर वैल्यू आई होगी। तो देख लेते हैं रेट कितने टाइम हो, इसको 3 टाइम्स करने पर रेट भी 3 टाइम्स हुई, इसका मतलब x की वैल्यू क्या रही होगी, 1। ओके डियर, फिर जब मेरे को y पे काम करना है, अब मैं क्या करूंगा, Cl2 जो है उसको सेम रखूंगा। तो मैं फर्स्ट और थर्ड डेटा को ऑब्जर्व करता हूं, तो फर्स्ट और थर्ड में सेम रखा। अब इसको वापस क्या किया, 3 टाइम्स किया, तो फिर से बोलूंगा इसको सेम रखते हुए आपने इसको 3 टाइम किया है, तो चेक करते हैं रेट कितने टाइम हुई है। तो वापस वही चर्चा करूंगा, यदि इसको आपने 3 टाइम किया है NO को और रेट भी थ्री टाइम हुई है तो वाई पावर में पक्का वन रहा होगा। फिर एनओ कंसंट्रेशन आपने क्या किया, थ्री टाइम किया, लेकिन जो टोटल रेट है वो नाइन टाइम्स, मतलब यहाँ टू रहा होगा तो थ्री का स्क्वायर बाहर आया होगा, तीन का दो गुना मतलब दो पावर बाहर आया होगा, नौ गुना हो गया होगा। तो इसका मतलब ये तब नो नाइन टाइम्स होगा, मतलब पावर टू रहा होगा, पावर थ्री मतलब ट्वेंटी सेवन रहा होगा। तो इसको देख लेते हैं, इसको जैसे आपने थ्री टाइम किया तो रेट जो नाइन टाइम्स थ्री के स्क्वायर टाइम्स हुई है, तो यहाँ पर ये वैल्यू क्या रही होगी, टू वैल्यू, जबकि यहाँ क्या रही वन। तो y is equals to क्या आ जाएगा, टू। तो रेट एक्सप्रेशन क्या बन जाएगा, R is equals to K C L two की पावर वन एंड एन ओ की पावर टू। ये अपना रेट एक्सप्रेशन है, चेक कर लेते हैं, सी एल टू की पावर वन, एन ओ की पावर टू, तो इसमें आ जाएगा सेकंड, तो वन ट्वेंटी थ्री में आ जाएगा सेकंड। ओके डियर, नेक्स्ट 124 कहा जा रहा है कि यदि रेट को 10 मिनट में 30% कंप्लीट होता है और वही 200 केल्विन पर 5 मिनट में 30% पूरा हो जाता है, तो इसका मतलब ये है कि जो रेट है वो डबल हो चुकी है, क्योंकि जो काम आपका 30% पहले 10 मिनट में हो रहा था वो कितनी देर में हो रहा है, 5 मिनट में हो रहा है। इसका मतलब आपकी जो स्पीड है वो डबल हो चुकी है। तो बड़ा सिंपल सा प्यारा सा फॉर्मूला पढ़ते हैं अपन लोग, log K two upon K one, rate constant होता है, is equals to E A upon two point three zero three R one upon T one minus one upon T two. अपने को पूछा गया है एक्टिवेशन एनर्जी क्या होगी, तो लॉग रेट डबल होगी तो रेट कांस्टेंट भी डबल रहा होगा। ई अपने को कैलकुलेट करना है, ये two point three zero three, E A की वैल्यू जूल में कैलकुलेट करनी है तो आर की वैल्यू eight point three one four रख देते हैं। टेम्परेचर पहले hundred kelvin minus one upon two hundred kelvin. Equation को सोल्व करना है और सोल्व करेंगे तो ई की वैल्यू अप्रोक्स वन वन फाइव जीरो आ जाएगी। ओके डियर, तो कैलकुलेशन मैं आपके भरोसे छोड़ रहा हूँ, इससे अप्रोक्स ये आंसर आ जाएगा। ओके डियर, नेक्स्ट है वन ट्वेंटी फाइव। पूछा गया है कि इनके द्वारा जो एब्जॉर्ब वेवलेंथ है उसका ऑर्डर बताना है। देखो हर कोई पर्टिकुलर जो कलर को एक्सप्लेन किया जाता है कि लाइट के पर्टिकुलर वेवलेंथ को या कलर को एब्जॉर्ब करता है और उसके कॉम्प्लीमेंट्री कलर अपने को विजिबल होता है। तो देखते हैं यहाँ पर अपने पास तीन तीन अलग अलग कॉम्प्लेक्स दे रखे हैं और बोला गया है कि जो कॉम्प्लेक्स है ऑक्टाहाइड्रल वाले उनको increasing order of absorb wavelength में अरेंज करना है। तो सीधी सी बात है, लिगेंड जितना ज्यादा स्ट्रेंथफुल होगा, जितना ज्यादा प्रबल होगा, उसमें स्प्लिटिंग एनर्जी उतनी ज्यादा आएगी। स्प्लिटिंग एनर्जी जितनी ज्यादा आएगी उसमें एनर्जी जो न्यू है उतना ज्यादा, तो वेवलेंथ उतना कम नहीं हो जाएगा क्या। सबसे स्ट्रॉन्ग इसके अंदर है, इसका मतलब इसमें न्यू जो एब्जॉर्ब फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा, तो वेवलेंथ सबसे कम, ये सबसे स्ट्रॉन्ग हो गया। सबसे वीक कौन इन तीनों में, फ्लोरीन वाला, तो इसकी न्यू सबसे कम हो जाएगा तो वेवलेंथ सबसे ज्यादा हो जाएगा। अब वेवलेंथ सबसे ज्यादा है तो अपने को इंक्रीजिंग ऑर्डर में ये बीच में आ जाएगा कहीं, तो इंक्रीजिंग ऑर्डर में सबसे ज्यादा हो जाएगी ए की, ये दो ऑप्शन मिल रहा है, और सबसे कम हो जाएगी बी की, तो इसमें आंसर कौन सा बैठ जाएगा, फोर्थ, बीच में रह जाएगा सी।
नेक्स्ट है 126, तो 126 में बोला है कि ये जो कॉम्प्लेक्स है इसके टी टू जी में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के नंबर क्या होंगे। तो पहले देख लेते हैं इसमें कोबाल्ट जो है उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखे, कोबाल्ट की ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पर क्या है, प्लस थ्री है, तो फोर एस के दो इलेक्ट्रॉन गए, ठीक है, और बचेगा केवल क्या, three D five and six, three D six बचाएगा। ओके, क्योंकि थ्री डी सेवन तो इसका फॉर्मूला होता ही है। अब देखो अपने को डी के इलेक्ट्रॉन से ही मतलब है, तो स्प्लिटिंग में जब अपन बात करें ये जो टी टू जी ऑर्बिटल्स हैं, और क्योंकि यहाँ पर जो पेयरिंग की बात करूँ तो वीक फील्ड लिगेंड है, तो पेयरिंग की पॉसिबिलिटी है नहीं, तो डी सिक्स का जो अरेंजमेंट है एक दो तीन चार पाँच और छः, ये डी सिक्स में इस तरह से इलेक्ट्रॉन्स क्या होंगे, अरेंज होंगे। तो इसमें पूछा गया अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने हैं, तो ये दो अनपेड इलेक्ट्रॉन आ गए, तो आंसर क्या आ जाएगा, second. Okay dear, T two G में दो अनपेड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हैं। नेक्स्ट है 127, जहां पर पूछा गया है कि सी ओ सी ओ फोर जो है उसका जो ई ए एन है, प्रभावी परमाणु क्रमांक जो इफेक्टिव एटॉमिक नंबर 35 है, अपन ने ये सीखा भी है, जो कहीं ना कहीं ये बताता है कि वो स्टेबल है या नहीं। तो यदि 36 होता तो स्टेबल होता, और यदि उससे कम इलेक्ट्रॉन है तो 36 करना चाहेगा अपने ई एन की वैल्यू, तो 36 करने के लिए इसको इलेक्ट्रॉन चाहिए होगा, और यदि इलेक्ट्रॉन चाहिए होगा तो किसकी तरह बिहेव करेगा, यदि ये इलेक्ट्रॉन लेना चाहता है तो अच्छा क्या हो जाएगा, सामने वाले को ऑक्सीडाइज करेगा, क्योंकि 35 से एक इलेक्ट्रॉन लेके ही क्या कर सकता है, 36 हो जाएगा। तो एक तो बात ये हो गई कि अच्छा क्या हो जाएगा, खुद रिड्यूस होना चाहता है, अच्छा ऑक्सीकारक है, तो पहला बोला ऑक्सीकरण, तो खुद ऑक्सीकरण नहीं होना चाहता, खुद ऑक्सीडाइज नहीं होना चाहता, खुद तो रिड्यूस होना चाहता है, तो सीओ जो रिड्यूस होना चाहता है, एक बात पूरी हुई। और दूसरा डाइमराइज, बिल्कुल सही बात है, CO2 CO8 इस मॉलिक्यूल को एनसीईआरटी ने एक्सप्लेन किया है कि इसमें EN कितना आ जाता है, 36 आ जाता है, तो इस वजह से डाइमर फॉर्म में भी चला जाता है और रिड्यूस बना जाता है, तो आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ। ओके डियर, नेक्स्ट चलते हैं 128 में बोला गया है सिस प्लेटिन जो होता है उसमें कौन सी समावता होगी। सिस प्लेटिन क्या होता है, प्लेटिनम का एक कंपाउंड जो स्क्वायर प्लेनर होता है और इसका कुछ इस तरह से मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है। सिस प्लेटिन का मतलब ये जो मॉलिक्यूलर फॉर्म में जो लिगेंड है वो किस में प्रेजेंट, आपस में सिस फॉर्म में प्रेजेंट है। ओके डियर, तो क्योंकि स्क्वायर प्लेनर है और हमें पता है कि स्क्वायर प्लेनर जो है वो अपने कोर्स में जितने भी वो ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होता है कि उसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री आ जाया करती है, तो ये ऑप्टिकल जो है या ऐसा बोल दो कि ऑप्टिकल एक्टिव नहीं हो सकते हैं, तो इसका मतलब प्रकाशिक समन्वयता नहीं दर्शाएंगे। हाँ, ज्योमेट्रिकल जरूर दर्शा सकते हैं, ठीक है।
और ऑप्टिकल नहीं दर्शा सकते हैं। और बात करते हैं फर्स्ट और सेकंड में तो अपन ने चूज कर लिया। आयनीकरण की बात करते हैं तो क्योंकि इसमें कोई ऐसा आयन है ही नहीं जो किसी के साथ एक्सचेंज करके अपना नया आयन दे सके, तो इसका आयोनाइजेशन भी ये नहीं दर्शा सकता है। तो बचा केवल क्या, ज्योमेट्री। तो ये केवल क्या दिखा सकता है, ज्यामिति समावयता। ओके डियर, उसमें दो फॉर्म बनते हैं, ये सिस वाला फॉर्म और एक पॉसिबल क्या हो जाएगा, ट्रांस वाला फॉर्म। ओके डियर, चलो नेक्स्ट है 129 का है कि AgCl के जो व्हाइट प्रेसिपिटेट है वो जब अमोनियम घुलता है तो क्या किस तरह का कॉम्प्लेक्स बनता है। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। देखो Ag plus जो है वो AgCl के फॉर्म में जब होता है तो अमोनिया जो एक्सिस में पास की जाती है तो एक सिंपल सा कॉम्प्लेक्स बनाता है और इस कॉम्प्लेक्स के फॉर्म में वो डिसॉल्व हो जाता है N S three whole twice C L. अब एक सिंपल सी बात बता दो, अपने कोर्स में Ag के जितने भी जो कॉम्प्लेक्स है ज़्यादातर सी एन टू के ही हैं पहली बात, और अमोनिया लिगेंड का काम कर रहा है तो A G C N whole twice हो जाएगा और इस पे प्लस वन चार्ज आएगा क्योंकि यहाँ पर Ag का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होगी, प्लस वन। हालांकि कुछ पाँच छः प्रेसिपिटेट ऐसे होते हैं जो डिसॉल्व हो जाते हैं, चाहे उसके क्लोराइड में हो चाहे हाइड्रोक्साइड फॉर्म में। ओके डियर, तो इसमें क्या आ जाएगा, थर्ड आंसर। नेक्स्ट है 130, बोला गया है कि ये इसकी स्ट्रक्चर क्या होगी। वैसे ये जो लिगेंड अपने सामने रखा है या जो कॉम्प्लेक्स रखा है इसमें पांच लिगेंड प्रेजेंट है, ये एम ए फाइव टाइप का है और यदि सराउंडिंग में पांच है तो अपने को पता है कि पॉसिबिलिटी दो ज्योमेट्री की आती है। एक ज्योमेट्री पॉसिबल होती है स्क्वायर पिरामिडल और एक, एक होता है जिसको अपन वर्गीय पिरामिड बोलते हैं, लेकिन वो स्पेशल केस होता है जब पेयरिंग वगैरह जो हो जाए। लेकिन नॉर्मल केस में क्या बनता है, जब लिगेंड जो है वीक फील्ड हो और डी बाहर के काम में आ रहा है तो टीबीपी ट्राइगोनल बाई पिरामिडल, जिसको अपन त्रिकोणीय द्वि पिरामिड कहते हैं, तो लीनियर की पॉसिबिलिटी वैसे नहीं है, चतुष्फलकीय की पांच लिगेंड में नहीं होगा, वर्ग समतल की पॉसिबिलिटी नहीं, इसमें ऑप्शन ही ऐसे दे रखे हैं ताकि अपने को दिक्कत ही ना आए, त्रिकोणीय द्वि पिरामिड की ही पॉसिबिलिटी आएगी, तो इसमें आंसर आ जाएगा फोर्थ, क्योंकि S P three D D outer वाला काम में आएगा, क्योंकि जो क्लोरीन है एक वीक फील्ड लिगेंड है, तो एस पी थ्री डी के अंदर अपना त्रिकोणीय द्वि पिरामिड ही पॉसिबल होगा। नेक्स्ट अपन बात करते हैं हेलोजन के कौन सा जो प्रॉपर्टी है वो गलत है उनके ऑक्सी एसिड का, या सॉरी एसिड का, हाइड्रा एसिड का कौन सा प्रॉपर्टी गलत मैच कर रखा है, देख लेते हैं। एसिडिक स्ट्रेंथ, आपको पता है सबसे पहले ये गलत हो गया, क्योंकि एसिड में सबसे इन इन पूरे ग्रुप में जो सबसे अच्छा एसिड होता है वो एच आई होता है और एच एफ सबसे कमजोर होता है। इवन ये तीनों तो अपने स्ट्रॉन्ग में रखते हैं, इसको वीक में रखते हैं, तो इनमें से स्ट्रॉन्ग हो ही नहीं सकता, तो अपना आंसर कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट। और सारे इसका मतलब सही रहे होंगे। नेक्स्ट चलते हैं 132, एक गैस फूलों के अपचयन द्वारा रंजित करती है और दूसरा ऑक्सीकरण द्वारा। देखो बड़ा सिंपल सा फैक्ट है कि एक तो कलर को कैसे उड़ाता है, उसको अपचयित करके, दूसरा ऑक्सीकृत करके।
अपने कोर्स में जो भी ब्लीचिंग एजेंट हैं वो दो तरह के रखे जाते हैं, एक ऑक्सीडाइजिंग, एक रिड्यूसिंग। ऑक्सीडाइजिंग कलरिंग पार्टिकल जो कलर का जो रंग कारक होता है उसको ऑक्सीकृत करके डीकलराइज करता है, और जो दूसरी वैरायटी रिड्यूसिंग वो उस कलरिंग पार्टिकल रिड्यूस करके क्या करता है, डीकलराइज करता है, विरंजीकृत करता है। अपने कोर्स में केवल SO2 ऐसा एक ब्लीचिंग एजेंट बोल सकते हो जो रिड्यूसिंग ब्लीचिंग एजेंट है, और जितने भी वो सारे ऑक्सीडाइजिंग है। ओके डियर, तो जो SO2 है वो अपने रिड्यू किस में चला जाएगा, रिड्यूसिंग ब्लीचिंग एक्शन में चला जाएगा। तो देख लेते हैं, पहला रिड्यूसिंग है ना, तो SO2 इसमें बैठ रहा है मैच और किसी में नहीं बैठ रहा। और दूसरा Cl2 होता है वो ऑक्सीडाइजिंग होता है, जो कि आगे नेसेंट ऑक्सीजन देता है, पहले ClO minus बनाता है, उससे नेसेंट ऑक्सीजन मिल जाती है। तो इसमें क्या आ जाएगा, फर्स्ट। ओके डियर, नेक्स्ट 133 ऑक्सीकारक का बढ़ता क्रम। आप इसको मतलब ये देख सकते हो कि चाहो तो इसको हेलोजन का मान लो या फिर चाहो तो इसको आप ECS का मान लो। तो सबसे अच्छा जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है हेलोजन में फ्लोरीन होता है। इवन ECS में भी सबसे ज़्यादा फ्लोरीन देखते हैं अपन लोग, तो फ्लोरीन सबसे ज़्यादा इन तीनों ऑप्शन दे रखा है। लेकिन उसके बाद में जैसे जैसे अपन बात करते हैं टॉप टू बॉटम जाते हैं, जो सेवनटीन्थ ग्रुप है फ्लोरीन सबसे ज़्यादा, फिर सेकंड रैंक क्लोरीन की, फिर थर्ड रैंक ब्रोमीन की, फोर्थ रैंक आयोडीन की। सबसे अच्छा फ्लोरीन, ये नॉर्मली ऑर्डर रहता है, इसमें कोई एक्सेप्शनल केस नहीं आता, ठीक है। तो ये फोर्थ आंसर चला जाएगा 133 में। 134 XeF4 का जब कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस करते हैं तो अपने पास तीन हाइड्रोलाइसिस होते हैं, XeF2 का भी होता है, XeF4 का भी दे रखा है और XeF6 का भी दे रखा है। तो XeF6 की चर्चा हुई तो इसी के बारे में बात करते हैं। XeF6 जो है जैसे ही तीन H2O molecule से कंबाइंड होता है तो XeO3 बनता है और 6HF। इस रिएक्शन की खास बात होती है, वैसे इससे दो पहले वाली जो रिएक्शन होती है वो रेडॉक्स टाइप की होती है, नॉन रेडॉक्स है। हालांकि एक सामान्य बात होती है हाइड्रोलाइसिस नॉन रेडॉक्स होना, लेकिन इनकी दो पहले वाली जो रिएक्शन होती है XeF2 XeF4 वो रेडॉक्स होना एक थोड़ी अजीब सी बात हो जाती है। ओके डियर, तो ये अपने को पता होनी चाहिए, रिएक्शन बहुत बार पूछी जा चुकी है, पी ब्लॉक की बड़ी सिंपल सी रिएक्शन। ओके डियर, तो XeO3 आपका फाइनल प्रोडक्ट होगा, तो आंसर आ जाएगा थर्ड। 135 जो बर्टलेट ने कौन सा पहला मॉलिक्यूल बताया था, नील बर्टलेट ने पहला मॉलिक्यूल इनर्ट गैसेस का डिस्कवर किया था, जिन पे उनको नोबेल प्राइज भी मिला था। और उनका बेसिक जो लॉजिक था वो एक O2 PtF6 जो था उस मॉलिक्यूल पे काम कर रहे थे, और O2 की जो आयोनाइजेशन एनर्जी थी और जीनोन की जो आयोनाइजेशन एनर्जी थी वो अप्रोक्स सेम थी। तो O2 की जगह पर इन्होंने जीनोन रख दिया, PtF6 वैसे ही रखा, तो फाइनली कॉम्प्लेक्स फॉर्म हुआ। तो इस पर कौन सा बैठेगा, XePtF6। थर्ड आंसर अपना आ गया। बड़ा सिंपल सा एनसीईआरटी की लाइन है जो आपके सामने रखी हो। क्लियर, चलो
नेक्स्ट सेक्शन बी, बी में सवाल नंबर 136 दोस्तों ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का है। A L two एलुमिना के साथ में A L two O three के साथ में अल्कोहल को हीट कर दो दोस्तों, ठीक है। तो इसकी प्रेजेंस में इसको हीट करेंगे तो ये क्या है, डिहाइड्रेटिंग एसेंट है दोस्तों, वाटर रिलीज कर देगा, यानी कि अपने पास क्या मिल जाएगा, आइसोब्यूटिलीन मिल जाएगी। एच बी आर पेरोक्साइड दे दिया, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल यानी कि खरास इफेक्ट के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा दोस्तों, पहले बी आर रेडिकल मिलता है, यानी कि बी आर रेडिकल एडिशन करेगा तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, ये मिल जाएगा, यानी कि आइसोब्यूटाइल ब्रोमाइड का फॉर्मेशन हो गया, यानी कि एंटी मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग। अब एक्वस केओएच क्या काम करता है दोस्तों, एस एन रिएक्शन शो करता है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, यहाँ पे क्या लगा देगा, OH। अब इसकी रिएक्शन किसके साथ करवानी है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, यानी कि आपको क्या दे रखी है, P H M G B R के साथ में रिएक्शन करवा दो। कौन सी रिएक्शन हो जाएगी दोस्तों, एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगी। आपको किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, बेंजीन का। आपका आंसर कौन सा आ जाएगा, थर्ड। अब देखिए याद रखिएगा दोस्तों, आपको क्या दे रखा है, R M G X Grignard reagent, चाहे वो एलिफेटिक हो चाहे एरोमेटिक हो, अगर आपको मोर ई एन एटम के साथ में हाइड्रोजन अटैच है तो उसके साथ में रिएक्शन करवा रहे हो तो आपको आर एच यानी कि मिल जाएगा, यानी कि एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगी। ये आपका स्ट्रॉन्ग बेस है और ये आपका क्या है, एसिडिक एच है, ठीक है। अगर ये जेड कैसा है, मोर ई एन एटम है। अब मोर ई एन एटम कौन कौन हो सकता है दोस्तों, fluorine, oxygen, nitrogen, triple bond और सनम कालिया, यानी कि सल्फर क्लोरीन। इनके साथ में जब भी क्या आएगा, हाइड्रोजन आएगा, तो इसका मतलब कौन सी रिएक्शन हो जाएगी, एसिड बेस रिएक्शन कर लेगा। कौन भला, Grignard reagent, acid base reaction show कर देगा दोस्तों। इस रिएक्शन को क्या बोला जाता है, जेरी विटिनोफ मेथड बोला जाता है। एक्टिव हाइड्रोजन को आइडेंटिफाई किया जाता है इसमें, ठीक है। तो अपने को क्या मिल गई इस रिएक्शन में, ओवरऑल बेंजीन का फॉर्मेशन हो गया दोस्तों। नेक्स्ट आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, अल्कोहल दे रखा है, पीसीसी दे रखा है दोस्तों। अल्कोहल को पीसीसी के साथ में रिएक्शन करेंगे तो मिल्ड ऑक्सीडेंट है दोस्तों, ये क्या कर देगा, एल्डिहाइड में कन्वर्ट कर देगा, और एल्डिहाइड की ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ में रिएक्शन करवा दो दोस्तों, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन शो कर देगा। क्या मिल जाएगा आपको, C S three C H, इधर भी सी एस थ्री और O negative M G positive और बी आर. अब आप इसका हाइड्रोलाइसिस करवा दो। अगला कह रहा है कि हाइड्रोलाइसिस करवाओगे तो क्या मिल जाएगा, आइसोप्रोपाइल अल्कोहल का फॉर्मेशन हो गया, यानी कि टू डिग्री अल्कोहल मिल गया दोस्तों। तो कौन सा आंसर आ जाएगा आपका, सेकंड, ठीक है। चलो इसी के आगे बात करें तो वन थर्टी एट नंबर सवाल, सिट्रिक एसिड आईयूपीएसी नेम पूछा गया है दोस्तों। अब सिट्रिक एसिड नींबू में मिलता है दोस्तों, क्या होता है भला, यानी कि खट्टे पदार्थों में मिलेगा आपको। तो सिट्रिक एसिड ये होता है दोस्तों, सी डबल ओ एच और ओ एच, ये सिट्रिक एसिड है दोस्तों। अब सिट्रिक एसिड का आईयूपीएसी नेम लिखेंगे तो मेन फंक्शन ग्रुप क्या है दोस्तों, तीन है, सी डब्ल्यू एच है, तीनों के तीनों बराबर की हैं दोस्तों। अब बराबर आप किसको लें किसको छोड़ें, उस चक्कर में अपन तो फंस गए हैं। तो इसका मतलब एक को लेंगे तो दूसरा नाराज, दो को लेंगे तो तीसरा नाराज, इसका मतलब क्या है, तीनों को ही छोड़ दो, अपन किसी को नाराज नहीं करेंगे। अगर यानी कि more than two functional group carbon containing आ जाते हैं तो उनको तीनों को ही अपन मेन चेन से हटा देते हैं।
किसी को भी काउंट नहीं करेंगे, मेन चेन में कंसीडर नहीं करेंगे। तो one two three, one two three किधर से भी नंबरिंग कर लो, क्या नेम आ जाएगा सेकंड नंबर पे। ये क्या है, जूनियर, यानी कि एज ए सब्स्टिट्यूएंट काम करेगा, जूनियर फंक्शन ग्रुप है। अल्कोहल के लिए क्या यूज करते हैं दोस्तों, हाइड्रोक्सी। और थ्री कार्बन के लिए अपन क्या यूज करेंगे, प्रोप, सिंगल बॉन्ड आ रही है तो प्रोपेन पूरा लिखेंगे। कौन कौन से नंबर पे, वन टू थ्री, तीन बार कोई ग्रुप आता है तो ट्राई, और सी डब्ल्यू एच को आपने मेन चेन में काउंट नहीं किया तो उसके लिए क्या यूज कर देंगे, कार्बोक्सिलिक एसिड का इस्तेमाल करेंगे। अब देख लो दोस्तों, two hydroxy propane one two carboxylic acid, two hydroxy propane one two three tri carboxylic acid, answer आ जाएगा। इसमें देखो वन थ्री फोर दे दिया, इसका मतलब कौन सा आंसर अपना सेकेंड। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो देखो क्या दे रखा है, वह पदार्थ जो अवसाद को दूर करने के लिए यानी कि मानसिक तनाव को कम करने के लिए निंद्राजनक होता है, हिप्नोटिक होता है दोस्तों, मेंटल टेंशन, ठीक है, और एंजाइटी को दूर करने के लिए जिस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है वो क्या होती है दोस्तों, ट्रांक्विलाइजर होती हैं। क्या है, ट्रांक्विलाइजर है। ट्रांक्विलाइजर ये एनाल्जेसिक होती हैं, ये एंटीपायरेटिक होती हैं दोस्तों, बुखार उतारने के काम आती हैं, ये दर्द वाली हैं। और ट्रांक्विलाइजर दोस्तों कैसी होती हैं, हिप्नोटिक होती हैं, जिसको खाने के बाद में नींद मस्त वाली आती हैं, ठीक है, ये बेहोश करने के लिए आप यूज कर सकते हो। तो कौन सा है दोस्तों, ट्रांक्विलाइजर। नेक्स्ट आगे अपन बात करें तो
पार्ट बी अपना 140 से स्टार्ट हो रहा है और 140 से जो पार्ट बी का क्वेश्चन है बड़ा सिंपल सा सॉल्यूशन का क्वेश्चन है। पूछा गया है जब दो अलग अलग वॉलेटाइल है एक्स और वाई, उनको कंबाइंड किया है पर्टिकुलर मोल्स में, ए जो भी एक्स और वाई है जो वाष्पशील है उनको मिक्स किया है, और पूछा गया है राउल्ट के नियम का किस तरह से व्यवहार दिखता है। तो अपने पता है पी एस अपन थियोरेटिकल कैलकुलेट कर लेते हैं और प्रैक्टिकल इसमें दे रखा होगा। थियोरेटिकल आ जाएगा पी नोट ए या P naught X, X A या X of X mole fraction of X plus P naught of Y and mole fraction of Y. तो पी नोट ऑफ एक्स कितना दे रखा है 150 और इसके मोल फ्रैक्शन कितना आ जाएगा वन बाई थ्री प्लस इसके प्योर स्टेट में वेपर प्रेशर है 300 और इसके मोल फ्रैक्शन है टू बाई थ्री। तो अल्टीमेटली आ जाएगा 50 प्लस ये आ जाएगा 200, तो ये आ जाएगा 250। ये थियोरेटिकल और प्रैक्टिकल कितना है 240 टोर। इसका मतलब थियोरेटिकल वैल्यू जो है उसको यदि कंपेयर करें प्रैक्टिकल के साथ तो अपन बोल सकते हैं कि पी एस प्रैक्टिकल क्या है, कम है पी एस थियोरेटिकल से, और जो प्रैक्टिकल होता है वो अल्टीमेटली सही होता है। इसका मतलब वेपर प्रेशर थोड़ा कम रह गया तो नेगेटिव डेविएशन, ज्यादा रह जाता तो positive deviation, intermolecular attraction force अच्छे रह गए तो ऋणात्मक विचलन, आंसर आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट चलते हैं 141।
बेंजोइक अम्ल में बेंजीन का जो बेंजोइक अम्ल में बेंजीन के अंदर इसको जब डिसॉल्व करते हैं तो इसका वॉन्ट ऑफ फैक्टर जो होता है एक से कम होता है, बिल्कुल सही बात है। इवन जब भी अपन ओइक एसिड को, चाहे बेंजोइक है, चाहे एसिटिक एसिड है, चाहे फॉर्मिक एसिड, इनको जब अपन डिसॉल्व करते हैं तो बेसिकली पानी में एच बॉन्डिंग के कारण क्या हो जाता है, डायमरिक फॉर्म में चला जाता है। किस तरह से, बड़ा ही सिंपल सा है। ये जो ओ एच ग्रुप है वो दूसरा, इसका ये वो ग्रुप ओ एच वाला, इसके साथ यहाँ एच बॉन्ड बन जाता है और यहाँ एच बॉन्ड, यहाँ कोई आर ग्रुप के साथ ही कनेक्टेड है, यहाँ आर ग्रुप के साथ ही कनेक्टेड है, ये अपने डायमरिक फॉर्म में आ जाता है। जैसे डायमरिक फॉर्म आता है, एसोसिएशन होता है, संयुग्मन होता है या संगुणन होता है, तो अपने को पता है कि वैल्यू एक से कम हो जाती है। अब इसका बढ़ते हैं, बेंजीन में बेंजोइक अम्ल द्विलक के निर्माण के कारण होता है। बिल्कुल मैंने एक्सप्लेन, आप ए आर के क्वेश्चन मैंने पहले बताया था, आप पहला स्टेटमेंट पढ़ो, पहले वो चेक करो सही गलत है, तो ये सही स्टेटमेंट था। अब मैं इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो जैसे मैंने उसको एक्सप्लेन किया, यदि वैसा ही रीजन में आपको कुछ मिल रहा है तो आप सही है। ओके डियर, चलो नेक्स्ट अपन बात करते हैं 142। बोला है कि एक रिएक्शन है, उसका आगे अग्र और पश्च के लिए सक्रिय ऊर्जा समान है, मतलब ग्राफ कुछ ऐसा रहा होगा, कुछ इस तरह का एनर्जी ग्राफ रहा होगा जिसके लिए ये दोनों वैल्यू सेम है। तो इसका मतलब डेल्टा एच क्या आ जाएगा, इसका जीरो नहीं आ जाएगा क्या? ये थोड़ा ऊपर रहता तो पॉजिटिव होता, नीचे होता तो नेगेटिव हो जाता, जो प्रोडक्ट की एनर्जी है, क्योंकि E of product minus E of reactant is to delta H, जब ये दोनों ही सेम होगा डेल्टा एच जीरो, ये थर्ड ऑप्शन डायरेक्ट देखिए, क्योंकि अपन उसको ऑर्डर नहीं बता सकते हैं ना, एंट्रोपी जस्टिफाई कर सकते हैं कि कौन से ऑर्डर का या क्या इसकी एंट्रोपी है, उसको जस्टिफाई नहीं कर सकते, लेकिन इस ग्राफ को देख के डेल्टा एच जरूर बता सकते हैं, ये एनर्जी रहती है ना। चलो नेक्स्ट 143, A S two S three का एक नेगेटिव कोलॉइड बनता है और पूछा गया है कि इसको कोएगुलेट करने के लिए पावर जो है, और नेगेटिव को यदि कोएगुलेट करना है तो पॉजिटिव आयन उसके चार्ज पे डिपेंडेंसी है, जितनी ज़्यादा पॉजिटिव का चार्ज होगा उसकी पावर कोएगुलेट करने की उतनी ही ज़्यादा होगी। तो ऑब्वियस बात है कि इसमें जो ज़्यादा सबसे ज़्यादा चार्ज है एल्यूमिनियम प्लस थ्री का है, फिर प्लस टू, फिर प्लस वन, ये दोनों सेम हो जाएगी, प्लस वन चार्ज सेम, तो इनका कोएगुलेटिंग पावर भी क्या हो जाएगी, सेम। नेक्स्ट 144 बोला है कि कौन सा टिंडल इफेक्ट शो करेगा, तो बड़ी सिंपल सी बात है, यदि वो कोलॉइड है तो होगा। तो कोलॉइड तब बनता है जब सीएमसी कंसंट्रेशन जो क्राफ्ट टेम्परेचर है उस कंसंट्रेशन से ज़्यादा आ जाए और उस क्राफ्ट टेम्परेचर से भी ज़्यादा हो जाए। तो ये बोला है कि सांद्रता साबुन की सीएमसी से कम हो, नहीं, सीएमसी से ज़्यादा सांद्रता, बिल्कुल। तो इसमें सेकंड। नेक्स्ट बात करते हैं 145 का। बोला है कि गोल्ड का जो कोलॉइड है वो किससे बनाया जाता है, तो अपने कोर्स में जो ब्रेक आर्क मेथड दे रखा है उससे केवल गोल्ड का कोलॉइड ही बनाया हुआ है। तो मैं बोल सकता हूँ कि इसमें गोल्ड के कोलॉइड ब्रेक आर्क मेथड से ब्रेडिक इसमें लिखा हुआ है, और इसी का अपने बाद बहुत अच्छे से चर्चा भी दे रखी है, और इसमें गोल्ड का सोल ही एक्चुअली बनाया है, गोल्ड का कोलॉइड ही बना रखा है। ओके डियर, चलो नेक्स्ट बात करते हैं 146, बड़ा सिंपल सा है मेटलर्जी क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन की खास बात क्या है, इस क्वेश्चन में अपने जो प्योरिफिकेशन प्रोसेस है उनमें सारे एग्जाम्पल रखे हुए हैं। जैसे अपन बात करें वैन आर्कल की बात करें, जोन की, इन सब के एग्जाम्पल बड़े विशेष होते हैं, ठीक है डियर। साइनाइड है, एजी के लिए काम आता है, परफेक्टली याद है। जॉन रिफाइनिंग है, सिलिकॉन जर्मेनियम जो होते हैं सेमीकंडक्टर वगैरह उनके लिए काम में लिया जाता है। मोन्ड प्रोसेस में एन आई सी ओ फोर बनता है। वैन आर्कल में जिरकोनियम वगैरह के लिए जेड आर आई फोर वगैरह बनता है। तो इसमें क्या बैठ जाएगा, फर्स्ट के अंदर सेकंड, एक में मिला है, आ गया थर्ड। इसमें तो एक मैचिंग पता है ना, दिक्कत नहीं आती, एक या दो मैचिंग पता है आपका सही हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है 147, ये एक सिंपल सा मेटलर्जिक क्वेश्चन है और इसे बोला गया है कि जो वेपर फेज, अ, प्योरिफिकेशन होता है उसमें खास बात क्या होती है, किस तरह से होता है। तो उसमें पहली बात तो वो एक वोलेटाइल टाइप का कंपाउंड बनाना चाहिए, वो कंपाउंड ज़्यादा स्टेबल नहीं होना चाहिए क्योंकि उसको फिर हीट करके अपन डिकम्पोज कर देते हैं, तो ये खास बात होनी चाहिए, उसकी कंडीशंस में लिखाया जाता है। तो पहला धातु जो है वो वाष्पशील यौगिक का निर्माण करे, जो है वोलेटाइल कंपाउंड बनाए ताकि वो भी, वो कंपाउंड फॉर्म में क्या हो जाए, इवेपोरेट हो जाए, इंप्योरिटी नीचे रह जाए। उसके बारे में बोला है कि वाष्पशील यौगिक पुनः शुद्ध अवस्था में अपघटित हो जाना चाहिए, बिल्कुल बात है, वो कंपाउंड टूट जाना चाहिए और वापस आपकी प्योर मेटल वैसी रह जानी चाहिए। और लास्ट क्या है, धातु अत्यधिक क्रियाशील होनी चाहिए और अभिकर्मक के साथ स्थायी। यदि वो धातु बहुत ज्यादा रिएक्टिव है और स्थायी यौगिक का निर्माण कर लेगा तो दिक्कत नहीं आ जाएगी क्या, आपका एक नया कंपाउंड बन चुका है जो कि इम्प्योर, इसमें इम्प्योरिटी मिक्स्ड फॉर्म में। ओके डियर, तो इसका मतलब फर्स्ट एंड सेकंड सही है और सही पूछा है, क्या हो सकता है, फर्स्ट एंड सेकंड। नेक्स्ट है 148, जर्मन सिल्वर में क्या क्या प्रेजेंट होता है। तो भाई जी ये जर्मन सिल्वर है ना, डुप्लीकेट सिल्वर होता है, इसमें सिल्वर नहीं होता और सब होता है, मेरे को ऐसे याद रहता है। और ऑप्शन ऐसे दिए जाते हैं ताकि आप जस्टिफाई कर सको ना। तो इन तीनों ऑप्शन में रजत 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 लिखा है, सिल्वर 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 लिखा है, सिल्वर नहीं होता लेकिन सिल्वर जैसा दिखता है, इसलिए इसको अपन, अ, जर्मन सिल्वर बोलते हैं। तो आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ। इसमें जिंक होता है, निकल होता है और कॉपर होता है। ओके डियर, तो ये अपने को याद करना है। नेक्स्ट है 149, कौन सा कलर लेस हो या कलर्ड है, सॉरी, तो कौन सा कलरफुल है। आपको पता है कि इसमें डी टेन या डी जीरो होता है, वो कलर लेस होता है, जबकि बीच में जो पॉसिबिलिटीज आती है वो कलरफुल होते हैं। तो जो पहली पॉसिबिलिटी है वो कॉपर प्लस टू में, और कॉपर प्लस टू जो है आपका डी क्या हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, तो इसमें कलर आ जाएगा, ब्लू कलर का बनता है ये कॉम्प्लेक्स। ओके डियर, तो आंसर क्या आता है, फर्स्ट ये जाना चाहिए कि इसमें जिंक में डी टेन आ जाएगा और इन दोनों में क्या है, टाइटेनियम जो है एक में प्लस फोर है और वेनेडियम प्लस फाइव में है, तो ऑब्वियस बात है इसमें डी जीरो है तो इसमें कलर नहीं आएगा। ओके डियर, चलो और लास्ट क्वेश्चन इस पेपर का, बोल रहे हैं कि इस कॉम्प्लेक्स में जो हाई स्पिन है तो डी का जो विन्यास वो बताना है। तो हाई स्पिन में एक तो पहले अपने को पता चाहिए, होना चाहिए कि डी जो है वो किस तरह से स्प्लिट होता है सी एन सिक्स में। ये टी टू जी और ये ई जी, ये टी टू जी और ये क्या हो गया ई जी। अब यहाँ पर जो आयरन है वो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में फाइव इलेक्ट्रॉन्स बचे हैं, एक दो तीन चार और पाँच, हाई स्पिन बन गया। तो टी टू जी है उसमें तीन इलेक्ट्रॉन है, टी टू जी के तीन इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे और ई जी में कितने दो इलेक्ट्रॉन, तो ये कॉन्फ़िगरेशन आना चाहिए टी टू जी में तीन और ई जी में दो। ओके डियर, तो अपना फर्स्ट आंसर बैठ जाएगा। तो इस तरह से अपन इस पेपर को सॉल्व किया। बहुत सिंपल क्वेश्चन रखे हैं, एनसीईआरटी Best क्वेश्चन रखे हैं। उम्मीद करता हूँ आपके सही होंगे, हुए होंगे सारे क्वेश्चन, और इस तरह के पेपर आपको मिलते रहेंगे। प्लीज़ आप ये सारे सॉल्यूशन देखें और जो भी चीज़ अच्छी लगे प्लीज़ कमेंट में दें। Thank you so much.